Hello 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 hello, good afternoon to all of you साथियों, कैसे हैं आप सब? फटाफट जुड़िए, हम लोग आज बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के फुल टेस्ट पर परिचर्चा करने वाले हैं। और आप सामने देख रहे हैं थंबनेल लगा हुआ है BSPHCL technician grade 3, यानी अब जो पद आपका होता था बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में असिस्टेंट ऑपरेटर का, स्विच बोर्ड ऑपरेटर का, लाइनमैन का, या फिर साथियों टेक्नीशियन ग्रेड 4 का, अब उसको परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है, टेक्नीशियन ग्रेड 3 में कन्वर्ट कर दिया गया है। ठीक है, और सबसे आरंभ में ही मैं बता दूं आपको कि हमारी बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की जो वैकेंसी का इंतजार आप 6 साल से कर रहे थे, वह इंतजार तो बिल्कुल समाप्त हो गया है। अब आपका सवाल ये बिल्कुल नहीं है कि वैकेंसी कब आएगी, वैकेंसी आ गई है। दूसरी महत्वपूर्ण बात कि वैकेंसी आ गई है, समय 3 महीना भी नहीं है और आपको मई लास्ट या जून स्टार्टिंग में एग्जाम की संभावना है। अगर आपका चुनाव के वजह से थोड़ी व्यवधान पड़े तो थोड़ा समय आपका बढ़ सकता है। ये चीजें आने वाले समय में जैसे मुझे जानकारी मिलेगी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अब का जो समय है वो एक एक पल, एक एक सेकंड आपका उपयोग करने वाला है। एक एक पल को, एक एक समय का सदुपयोग करिए और इस वैकेंसी में आप अपना परचम लहराइए, सफल होइए। तो हमने आपके लिए, आपके बेहतरी के लिए हमने दोनों माध्यम में टेस्ट लॉन्च कर दिया है। और हमारी टेस्ट शनिवार रविवार शाम 5 से 6:30 बजे हमारे दोनों सेंटर पर होती हैं, बाजार समिति centre platform by navin kumar singh पर और आपके किसान cold storage centre platform by navin kumar singh centre पर। दोनों दो test every Saturday and Sunday होंगी, जिसका डिस्कशन हम 12 पीएम टू 2 पीएम के बीच में करेंगे। और हम डिस्कशन आपके बीच रखेंगे साथियों ट्रेड और कंप्यूटर के प्रश्नों का। ठीक है, तो आप सब जुड़िए। यही टेस्ट सेम फीचर की टेस्ट ऑनलाइन में उपलब्ध है। ऑनलाइन में मेरा साहब ऐप है platform ऑनलाइन टेस्ट, हमारे ऑनलाइन का ऐप है साथियों platform ऑनलाइन टेस्ट, आप नोट कर लीजिएगा। platform ऑनलाइन टेस्ट के माध्यम से आप इस ऐप को डाउनलोड करके वहां पर बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का टेस्ट ले सकते हैं, उससे जुड़ सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये जानकारी आपके लिए थी। अब हम लोग प्रश्नों की दुनिया में चलते हैं साथियों, और हमारा आज का पहला प्रश्न आपके सामने है, BSPHCL का बुक लॉन्च करिए बहुत जल्दी, बहुत जल्दी साथियों। आपका 2 से 3 दिन के भीतर बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की practice test series with 5 original set के detail solution, bilingual question with detail explanation के साथ रुक्मिणी प्रकाशन से आपके बीच आ रही है। और within a week special book Bihar electricity board की आपके बीच उपस्थित हो जाएगी और आप पूरी तैयारी करिए। ठीक है।
टेस्ट पांच का डिस्कशन शिवशंकर जी हो चुका है, आप जाइए और अपने ऐप पर देखिए, वहां लाइव क्लासेस में जाइए, लाइव में रखी हुई हैं सारी डिस्कशन, वहां लाइव में रखी हुई है, बिल्कुल वहां पर मिल जाएंगी आपको, बिल्कुल रैंक पता चलता है। चलिए, हॉपकिंसन टेस्ट का परीक्षण किस पर किया जाता है? बड़ा अच्छा नाम है हॉपकिंसन। तो सबसे पहले आप जान लीजिए, हम डीसी मशीन में क्या करते हैं, डीसी मशीन की इफिशियंसी ज्ञात करने के लिए, क्या करने के लिए साहब? इफिशियंसी, इसी को हिंदी में कहते हैं दक्षता, ठीक है ना। डीसी मशीन की इफिशियंसी कैलकुलेट करने के लिए, ज्ञात करने के लिए हम कौन सा टेस्ट करते हैं? हॉपकिंसन टेस्ट करते हैं। अब यह जो हॉपकिंसन टेस्ट है, इसमें हमें दो समान मशीन लेना पड़ता है। क्या लेना पड़ता है? दो समान रेंज की मशीनें लेनी पड़ती हैं। यहां आपकी मोटर है, ये आपकी क्या है? जनरेटर है। इधर आप अरेंजमेंट देख रहे हैं, वोल्ट मीटर लगा हुआ है, अमीटर लगा है, अमीटर लगा है, यहां पर हमने रेजिस्टेंस लगाया है। ये आपने जनरेटर को नियंत्रित करने के लिए अलग से रेजिस्टेंस लगाया है ताकि हमारी वेरिएशन क्या हो जाए, वो कम से कम हो, फ्लक्चुएशंस आपके वोल्टेज का क्या हो, कम से कम हो, धारा का मान क्या रहे, नियंत्रित रहे। इन सारी बातों को ध्यान में रख करके बायसिंग के अरेंजमेंट के आधार पर हम इसको सेट करते हैं। और ये जान लीजिए, यह जो हॉपकिंसन टेस्ट है यह हमें इफिशियंसी देता है। डीसी मशीन में हम इसका प्रयोग करते हैं, डीसी मशीन की टेस्टिंग के लिए इसका प्रयोग करते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण साथियों, यह कंप्लीट लोड नहीं, यह आपका फुल लोड अगर रहे तो बिल्कुल आप कह सकते हैं यह फुल लोड पर साथियों किया जाता है। किस पर किया जाता है? पूर्ण भार पर किया जाता है, फुल लोड पर साहब ये किया जाता है। तो आपका राइट आंसर है फुल लोड पर हम यह टेस्ट करते हैं। अब यह शब्द आपके बीच आ गया है इफिशियंसी। क्या है शब्द? इफिशियंसी। इफिशियंसी को हम एटा से सूचित करते हैं। ये आउटपुट पावर अब बटा आपका क्या होता है? इनपुट पावर। क्या होता है साथियों? आउटपुट पावर बटा इनपुट पावर होता है। लॉसेस आप अगर क्या करेंगे, लॉसेस आप अगर क्या करेंगे, बढ़ाते हैं, इफिशियंसी घटती है। लॉसेस घटाएंगे, इफिशियंसी आपकी क्या होंगी, बढ़ जाएंगी, इसमें कोई शक नहीं है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हिंदी और रीजनिंग का प्रीवियस ईयर, बिल्कुल साथियों हिंदी रीजनिंग का भी प्रीवियस ईयर, हमारी जो प्रैक्टिस सेट लॉन्च हो रही है उस प्रैक्टिस सेट में हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, आपको कंप्यूटर, जीके और फिर आपकी 50 ट्रेड, टोटल कंप्लीट 100 के क्वेश्चंस का test set, previous 5 model set, ये सब प्रीवियस क्वेश्चन सबका संकलन रहेगा और उसका विश्लेषण रहेगा। शिवशंकर जी सेशन 2 आपको मंगलवार तक लॉन्च हो जाएगा, नेक्स्ट वीक में ऑनलाइन में सेशन 2 लॉन्च हो जाएगा, बिल्कुल चिंता मत करिए, जितनी संभव होगी आपकी भरपूर मदद करेंगे।
चलिए अगला प्रश्न है, जनरेटर में डमी कॉइल किस लिए इस्तेमाल किया जाता है? दोस्तों डमी कॉइल का अर्थ ही होता है डेड कॉइल। डमी कॉइल को एक और नाम से जानते हैं, किस नाम से? डेड कॉइल के नाम से। आप जानते हैं इस कॉइल को हमने क्या किया, तार तो हमने लिया, लेकिन तार लेने के बाद इस वायर को, इस कॉपर के तार को टेप से इसके दोनों सिरों को क्या करते हैं, बंद कर देते हैं। टेप से बंद करने के बाद इसमें कोई धारा प्रवाहित नहीं होती, यहां पर कोई ईएमएफ आपका उत्पन्न नहीं होता, समझ गए। ये निष्क्रिय होती हैं साथियों, ना ही इसमें क्या होता है, इसमें फ्लक्स वगैरह कुछ भी उत्पन्न नहीं होता। ये सिर्फ और सिर्फ हमारे कॉइल को सहारा देने का काम करती हैं, मैकेनिकल बैलेंस बनाने का काम करती हैं। यानी आप यूं समझें तो रोटर को बैलेंस्ड बनाकर रखने के लिए, रोटर को प्रॉपर तरीके से सेट रखने के लिए इसका यूज करते हैं। और खास करके अगर आपकी वेव वाइंडिंग है, ध्यान रखिएगा कैसी वाइंडिंग है, वेव वाइंडिंग का आप प्रयोग कर रहे हैं तो जाकर के वेव वाइंडिंग को हम अपूर्ण वाइंडिंग कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? अपूर्ण वाइंडिंग कहते हैं। अपूर्ण वाइंडिंग का मतलब है इनकम्प्लीट वाइंडिंग। क्या है इसका मतलब? इनकम्प्लीट वाइंडिंग कहते हैं। इसमें क्या होती है ना, आपके स्लॉट्स में स्पेस बचा रह जाता है। हमारे रोटर में जो खांचा बना हुआ है, ठीक है कि नहीं, क्या है साहब, इसमें जो खांचा बना हुआ है हमारे रोटर में, इन खांचों में अगर आप वेव वाइंडिंग करते हैं तो हमारी वेव वाइंडिंग का क्या होता है, तो स्पेस आपका बचा रह जाता है। और जो स्पेस बचा रह जाता है उस स्पेस को अगर आप फिल नहीं करेंगे तो संभव नहीं होगा। बेसिक एग्जांपल आप ऐसे लीजिए, सपोज कर लीजिए कि आप किसी मेज पर बैठे हैं, ठीक है, आप किसी मेज पर बैठे हैं और मेज में क्या हो रहा है, तो वो हिल रहा है। तो आप क्या करते हैं, कागज का टुकड़ा लेते हैं, मोड़ते हैं, अब मोड़ करके जहां हिल रहा था उस पोजीशन पर लगाते हैं, फिर वो फिट हो जाता है। तो ठीक उसी तरह से यह काम करता है, मैकेनिकल बैलेंस बनाना, ठीक है। तो अल्टीमेटली मेरा राइट आंसर क्या है, रोटर को यांत्रिक रूप से संतुलित करने के लिए, to balance the rotor mechanically, हम किसका इस्तेमाल करते हैं, डमी कॉइल का। तो dummy coil is mostly used for the purpose of to balance the rotor mechanically. There is no any active section of this, it doesn't play any role for the development of EMF, for the development of current inside the system. यानी आपके रोटर के अंदर किसी भी तरह की धारा के विकास में, किसी भी तरह की साथियों आपके स्वाभाविक सी बात है, किसी भी तरह के ईएमएफ के विकास में इसका कोई योगदान नहीं होता है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए।
शिवशंकर जी आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, मैं मुझे सब मालूम है कौन सा बचा है कौन सा नहीं है। आपके सेशन सिक्स का भी डिस्कशन हो चुका है, हो सकता है आपको अभी मिल नहीं रहा हो, वह भी आपको बहुत जल्द मिलने लग जाएगा, ठीक है। सेवन भी आपके बीच बहुत जल्द पहुंच जाएगा, जरा सा भी घबराइए नहीं, ठीक है। और जब तक हम पूरा नहीं कर देंगे, मैंने तो बार बार कहा है सेशन टू लॉन्च नहीं करेंगे, ठीक है। इसीलिए आपकी रिक्वेस्ट को हम महसूस कर रहे हैं, आप जी जान लगा के लगिए और अपना सीट पक्का करिए, ठीक है। ऐप पर बैच शो नहीं कर रहा है, मैंने तो कई बार दोस्तों कहा है platform by navin kumar singh app पर टेस्ट नहीं मिलेगा। हमारी बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की टेस्ट, जितनी भी टेस्ट हैं, सारी test platform online test application पर मिलेंगी। कहां मिलेंगी? platform ऑनलाइन टेस्ट एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए प्ले स्टोर से, उस पर मिलेंगी। चलिए तो हम लोग ध्यान देते हैं, हमारा दूसरा प्रश्न हो गया रोटर को यांत्रिक रूप से संतुलित करने के लिए। आइए, किसी थ्री फेज ट्रांसफार्मर में टर्सरी वाइंडिंग, यानी दो वाइंडिंग तो है ही, और दो के बीच में क्या हो गया तीसरा। तो यहां देखिए ये स्टार है और यहां भी आपका क्या है, स्टार है, इसके बीच में तीसरा ये कौन आ गया साहब, डेल्टा। तो ये डेल्टा जो तीसरे नेचर का आ गया, इसी को हम क्या कहते हैं, टर्सरी वाइंडिंग कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, टर्सरी वाइंडिंग कहते हैं, तृतीयक वाइंडिंग कहते हैं, ठीक है। आइए अब ये जो तृतीयक वाइंडिंग है, इसके लगाने का जो सबसे पहला उद्देश्य होता है, ये हार्मोनिक्स को दूर करता है और कांस्टेंट वोल्टेज को डेवलप कराने का प्रयास करता है, यानी कि आपकी अस्थिर वोल्टेज, असंतुलित वोल्टेज को क्या करता है, एडजस्ट करता है। आप जानते हैं हार्मोनिक्स क्या है। सपोज कर लीजिए हमारी ये साइनोसॉइडल वेव फॉर्म है और इस वेव फॉर्म में इस तरह का वेरिएशन आप देख रहे हैं, इसके फ्रीक्वेंसी के मान में क्या हो रहा है, चेंजिंग हो रही है। क्या हो रहा है, चेंजिंग। तो इसके फ्रीक्वेंसी के मान में जो बदलाव आ रहा है, परिवर्तन आ रहा है, इसके वजह से कहीं ना कहीं थर्ड हार्मोनिक्स, फिफ्थ हार्मोनिक्स ये उत्पन्न होती हैं। और ये हार्मोनिक्स जो उत्पन्न होती हैं तो हमारे वोल्टेज के मान को भी रिड्यूस करती हैं। क्या करती हैं, कम कर देती हैं। और धीरे धीरे आप देखिएगा तो आपकी सिस्टम बिल्कुल बंद हो जाएगी साथियों, मशीन चल नहीं पाएगी। इन्हीं सारी बातों को ध्यान में रखते हुए, इन्हीं सारी बातों को ध्यान में रखते हुए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, टर्सरी वाइंडिंग का। और आपको ये ध्यान रखना है, ये स्टार स्टार का जो मेरा कनेक्शन होता है वहां पर ही साथियों हार्मोनिक्स की संभावना बनती है। और इस हार्मोनिक्स को रिमेडी करने के लिए, हटाने के लिए, दूर करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं साहब, डेल्टा का प्रयोग करते हैं, डेल्टा वाइंडिंग का प्रयोग करते हैं। तो right answer option number A, voltage में प्राप्त हार्मोनिक्स को दूर करना और दूसरे नंबर पर जो अनबैलेंस वोल्टेज है उसे अस्थिर बनाना, स्टेबल बनाना, ये हमारा उद्देश्य होता है। चलिए, बिल्कुल चंदा कुमारी ने सही जवाब दिया है। चलिए साथियों अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके बीच है। Very good afternoon to all of you dear friend.
लैपटॉप पर ऑनलाइन टेस्ट बीएसपीएल से दे सकते हैं आप, बिल्कुल लैपटॉप पे दे सकते हैं, मोबाइल पर दे सकते हैं, टैब पर दे सकते हैं, जो भी गजट आपके पास है उस पर जरूर दे सकते हैं, लेकिन वो सारा test platform online test application से दे सकते हैं। ओनली ट्रेड पढ़ना है साथियों तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। हमारे platform by navin kumar singh application पर ओनली ट्रेड के लिए बिल्कुल नया बैच, नाम है बिजली बैच, उपलब्ध है, उसको लेकर जुड़ जाइए। या आप रिकॉर्डेड बैच पढ़ना चाहते हैं तो लक्ष्य बैच लेकर के पढ़ लीजिए, आपके पास विकल्प मौजूद है। चलिए अगला है पांच किलोवाट पचास हर्ट्ज छह पोल स्लिपरिंग इंडक्शन मोटर 960 आरपीएम पे चलती है, सिंक्रोनस गति और स्लिप क्या होगा। सबसे पहले तो साथियों पोल आप देखिए कितना दे दिया है, छह दे दिया है। आप लोग बार बार कहते हैं सर न्यूमेरिकल में दिक्कत होती है, तो पहचानना सीखिए क्या दिया है, पोल दिया है। इंडक्शन मोटर कितने पे चल रहा, 960 आरपीएम, तो वो क्या है मेरा, रोटर की गति है। क्या है, रोटर की गति है। अब आपसे कह रहा है सिंक्रोनस स्पीड निकालिए। एनएस का मान आप जानते हैं क्या होता है, 120 एफ बाई पी होता है, है ना साथियों। फ्रीक्वेंसी आपको दिया है क्वेश्चन में, जरूर दिया है, कितना साहब, 50 हर्ट्ज दिया है। डाटा पुट करिए, 120 गुना 50, अब बटा क्या हो जाएगा आपका पोल 6, यानी 6000 अब बाय 6 क्या हो गया, 1000 आरपीएम। ये आपकी सिंक्रोनस स्पीड हो गई। क्या हो गई, सिंक्रोनस स्पीड हो गई। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला हम यहां पर ध्यान रखिएगा, हमारा जो आ, स्लिप है ये आपसे कह रहा है, स्लिप का मान होता है N S minus N R by N S into आपका 100। अगर परसेंटेज में स्लिप निकालते हैं तो, तो आप देख लीजिए वैल्यू पुट करते हैं। एन एस मेरा कितना है 1000 माइनस 960 बाय 1000 इंटू आपका क्या हो जाएगा 100। सिंप्लीफाई करिए, आपका क्या आ जाएगा 4%। तो देखिए ऑप्शन में कहां पर 1000 आरपीएम और 4% है, ऑप्शन नंबर डी में है। तो बस हमें फॉर्मूले कैसे लगाने हैं ये अप्रोच हम जान गए तो बहुत आसानी से क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं, बिल्कुल मुश्किल नहीं है साथियों। जितने भी छात्र हैं अगर उनको लैपटॉप में बैचेज को ऑपरेट करने में कठिनाई हो रही है तो हमारा जो आपको नंबर दिया गया है स्क्रीन पे जा रहा है nine one six two zero six eight three four two, आप हमारे कस्टमर एग्जीक्यूटिव से बात करिए, वो आपको बताएंगे कि कैसे लैपटॉप में आप चालू करेंगे। ठीक है, वो बताएंगे आपको।
विद्यार्थी जी ये 100% यह ये जो टेस्ट हैं इसका discussion every Sunday and Monday होगा 12 से 2 पीएम के बीच में। कब होगा? संडे एंड मंडे 12 से 2 पीएम के बीच में। और यहां पर हम ओनली ट्रेड और कंप्यूटर के प्रश्नों की चर्चा करेंगे। यह टेस्ट ऑफलाइन में आयोजित होती हैं एवरी सैटरडे संडे शाम 5 से 6:30 के बीच में। चलिए, और इसी टेस्ट का ऑनलाइन वर्जन भी उपलब्ध है platform ऑनलाइन टेस्ट ऐप पर। आइए हम लोग अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। एक तीन फेज का एक तीन फेज का इंडक्शन मोटर अधिकतम निर्धारित बलाघूर्ण विकसित करने वाले एक भार पर परिचालित हो रहा है। क्या होता है जब मोटर के परिचालन के दौरान बाहरी मेंस विद्युत में से एक बाधित हो जाती है? यानी देखिए बहुत अच्छी बात है, परिस्थिति ऐसी है कि आपका थ्री फेज का सिस्टम है, ये फेज आर, ये फेज वाई, ये फेज बी, ठीक है। अब वाई फेज मेरा क्या हो गया, कट गया, डिस्कनेक्ट हो गया। जब वाई फेज मेरा डिस्कनेक्ट हो गया तो ऐसी परिस्थिति में आपकी यह मशीन क्या हो जाती है, सिंगल फेजिंग की परेशानी से पीड़ित हो जाती है। तो जब एक फेज मेरा क्या होता है साथियों, डिस्कनेक्ट होता है, तो ये समस्या कहलाती है सिंगल फेजिंग। क्या कहलाती है? Single phasing. अब सिंगल फेजिंग होने से हमें क्या दिक्कत है? सिंगल फेजिंग होने से क्या होता है, मोटर चलती तो है लेकिन करंट ज्यादा खींचना शुरू करती है। और जब लंबे समय तक ऐसा होता रहा, ठीक है, जब लंबे समय तक ऐसा होता रहा तो करंट ज्यादा खींचने के बाद, करंट ज्यादा खींचने के बाद तुरंत में क्या होती है, परेशानी हो जाती है। क्या होती है साथियों, तुरंत में आपकी heat loss H equal to I square R T, H equal to I square R T, ये प्रॉब्लम्स आपकी बढ़ जाती हैं। हीट का लॉस बहुत ज्यादा होता है, जिसके वजह से आपका कंटिन्यूअसली हमारी वाइंडिंग जलकर राख हो जाती है, पूरा सिस्टम आपका डैमेज कर सकता है, मशीन स्पॉइल कर सकती है, इसमें कोई शक नहीं है साथियों, बहुत बड़ा नुकसान आपको हो जाएगा। तो इसलिए आप ध्यान देंगे, what should be the right answer, option number C is the correct answer. Motor चलती तो है लेकिन ज्यादा धारा खींचती हैं और कुछ समय बाद मोटर की वाइंडिंग जलकर राख हो जाती है। क्या होती है? मोटर की वाइंडिंग कुछ समय बाद जलकर राख हो जाती है। ठीक है, चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। सर यूट्यूब पर डेली क्लास लीजिएगा, देखते हैं। बिल्कुल प्रीति कुमारी, यूट्यूब पर जो है डेली क्लासेस जो बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था उसको लेने का प्रयास करेंगे। ऐसा नहीं है कि नहीं करेंगे, जितनी मदद होगी आपकी करेंगे। बाकी सैटरडे संडे और मंडे को तो डिस्कशन में आपके बीच हैं ही उपलब्ध। चलिए अब यहाँ पर देखिए हमारी क्या है, ये है मशीन आपकी। कौन सी मशीन है तस्वीर देख के पता करिए। यहाँ एक दो तीन टर्मिनल है, तीन टर्मिनल है मतलब थ्री फेज का सप्लाई इसको देना है, थ्री फेज का एसी इसको देना है। अब थ्री फेज का एसी जब इसको देना है तो स्पष्ट सी बात हो गई साथियों, हमारा क्या है, ये थ्री फेज इंडक्शन मोटर है। और आप जानते हैं कई सारी बातें मैं बताने वाला हूं, नोट कर लेना साथियों, एग्जाम में आएगा। थ्री फेज इंडक्शन मोटर, ये सबसे पहली बात सेल्फ स्टार्टिंग होती हैं। क्या होती हैं? सेल्फ स्टार्टिंग होती हैं। इसको स्टार्ट करने के लिए स्टार्टर नहीं चाहिए। दूसरी बात, इसका स्टार्टिंग टॉर्क क्या होता है? उच्च होता है। क्या होता है साहब? इसका स्टार्टिंग टॉर्क भी हाई होता है। तीसरी बात, यह सिंक्रोनस स्पीड से कम गति पर चलती हैं, इसीलिए इसको हम एसिंक्रोनस मशीन भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? एसिंक्रोनस मशीन कहते हैं। क्या कहते हैं? एसिंक्रोनस, एसिंक्रोनस मशीन भी कहते हैं। उसके बाद यह सिंगल एक्साइटेड होती हैं। क्या होती हैं? सिंगल एक्साइटेड होती हैं, मतलब इसको एक ही बार इसके स्टेटर को ही थ्री फेज का सप्लाई देना पड़ता है, बाकी कहीं पर भी सप्लाई देना नहीं पड़ता है, इसीलिए यह तो ये चार बातें याद रखिएगा। सेल्फ स्टार्टिंग होती हैं, स्टार्टर लगाते हैं सिर्फ और सिर्फ इसकी सुरक्षा के लिए, अंडर वोल्टेज और ओवर करंट से सुरक्षा के लिए। स्टार्टिंग टॉर्क इसका हाई होता है, इसकी सिंक्रोनस स्पीड से कम इसकी गति होती है, इसीलिए इसको एसिंक्रोनस स्पीड कहते हैं। फिर आपका क्या होता है? सिंगल एक्साइटेड, क्योंकि थ्री फेज एसी इसी को प्रदान करते हैं, इसीलिए यह क्या होता है? सिंगल एक्साइटेड। ये तो अच्छी बात है। बाकी बिल्कुल साहब, रावत साहब, ये लो मेंटेनेंस भी है, इसमें भी कोई शक नहीं है। पावर फैक्टर भी यह क्या करता है, बहुत कम घटाता नहीं है। ये सारी खासियत इसमें होती है। स्पीड में भी वेरिएशन बहुत ज्यादा नहीं होता, कांस्टेंट स्पीड की मशीन के रूप में भी कंसीडर करते हैं। ये सारी बातें यहां पर हैं साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, एक परिचालक तीन फेज इंडक्शन मोटर के स्टार्टर का स्टार्ट बटन दबाता है। क्या करता है? थ्री फेज इंडक्शन मोटर के स्टार्टर का स्टार्ट बटन दबाया। दबाने के बाद मोटर आवाज करती है, मोटर आवाज करने लग जाती है। अब जब मोटर का आवाज होने लगा, लेकिन मोटर चलती नहीं है। आवाज होने के बाद मोटर चलती नहीं है, आखिर क्या परेशानी है साहब? सब कनेक्शन तो मेरा एकदम फिट फाट है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा क्या बात है भाई साहब? इसका सबसे बड़ा समस्या है मोटर का एक फेज क्या हो गया है, उड़ गया है। थ्री फेज का मशीन था, आर वाई बी आपको तीनों फेज से सप्लाई देनी थी, एक फेज उड़ गया है, समस्या आपकी सिंगल फेजिंग की हो गई है और सिंगल फेजिंग होने से अब मोटर को शुरुआती टॉर्क जो चाहिए वो नहीं डेवलप हो पा रहा है, उसमें कमी हो जा रही है और कारण ये बन रहा है कि मोटर आपकी चल नहीं रही है। तो एक फ्यूज क्या होता है, उड़ जाता, मालूम है ना। तीन फेज है तो कितना फ्यूज लगाना पड़ेगा, तीन फ्यूज आपको लगाना पड़ेगा, हर एक फेज के लिए अलग अलग। और फ्यूज सदैव कैसे लगता है, तो आपके फेज के श्रेणी में लगता है। कैसे लगता है, फेज के श्रेणी में जोड़ा जाता है। कहां साहब, फेज के श्रेणी में जोड़ा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। कहां जोड़ा जाता है, फेज के श्रेणी में जोड़ा जाता है। चलिए, right answer is option number A विद्यार्थी जी। ओके, चलिए, बहुत अच्छा विद्यार्थियों। आइए, कुछ बच्चों का सवाल था कि सर बैच क्या करें, कौन सा लें, तो मैं बता देना चाहता हूं, ठीक है, मैं बता देना चाहता हूं कि हमारी BSPHCL के लिए जो कंप्लीट फुल बैच है उसका नाम है विद्युत बैच। विद्युत बैच में आपकी क्लासेस सुबह नौ बजे से बारह बजे के बीच चलेंगी और फिर शाम में चार से छः पीएम के बीच भी चलेगी। विद्युत बैच में इलेक्ट्रीशियन ट्रेड की क्लासेस तीन घंटे चलेगी, फिर कंप्यूटर की क्लासेस चलेगी, हिंदी चलेगा, इंग्लिश की क्लासेस होंगी, रीजनिंग का क्लासेस होगा। टोटल 90 मार्क्स के सब्जेक्ट्स की पढ़ाई यहाँ पर अलग-अलग शिक्षकों के माध्यम से होगी। ठीक है, क्या होगी, अलग-अलग शिक्षकों के माध्यम से होगी। तो आप इस बैच से जुड़ सकते हैं। नौ सौ निन्यानवे रुपये इसका फीस है। कूपन कोड की जो बात करते हैं, चार सौ निन्यानवे से जो कोर्स ऊपर होगा, मुझे लगता है आज लास्ट डे होगा कूपन कोड का, चार सौ निन्यानवे से ऊपर का जो भी बैच होगा उसमें यह कूपन कोड लगता है। और ये कूपन कोड है S H I V A Shiva thirty. जब आप परचेज के ऑप्शन को क्लिक करते हैं वहां पर ही ऊपर आपको आएगा, वहां कूपन डालेंगे शिवा थर्टी, तो थर्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। ये मुझे लगता है एक दो दिन के लिए दिया गया था, आज भर हो, उसके बाद शायद ना रहे। तो आप जुड़ सकते हैं। कुछ क्लासेस इसमें जो पहले से हुई हैं वो रिकॉर्डेड हैं, बाकी लाइव में आपकी पाँच घंटे कल से ग्यारह तारीख से क्लास इस बैच में ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए होनी है। ठीक है, आइए साथियों, सुप्रीत चौरसिया जी, आपको सलाह देने की जरूरत नहीं है। ठीक है, मैं कभी भी नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड वाले व्यक्तियों के माध्यम से आए सजेशन को स्वीकार नहीं करूंगा, जो कि मैं खुद ही अपने आप में सक्षम हूं और मुझे भरोसा है कि आपको किस तरीके से आपके मंजिल तक पहुंचाना है। इसीलिए आप किसी दूसरे रेफरेंस को ना दें जिनका कोई टेक्निकल बैकग्राउंड नहीं है। आखिर आप सच्चाई को समझते क्यों नहीं हैं? आप लोग सच्चाई को समझिए, स्वीकार करिए। ठीक है, अब की बार BSPHCL पार होगा, लेकिन इतिहास भूगोल वाले लोगों से नहीं होगा। इसके लिए टेक्निकल बैकग्राउंड के लोगों से आपको जुड़ना पड़ेगा। ठीक है कि नहीं, ये ध्यान रखिएगा।
आइए साहब, गीजर के बाह्य आवरण और आंतरिक टंकी के मध्य किस पदार्थ का इस्तेमाल किया जाता है? ठीक है साहब, क्या होता है? गीजर के बाह्य आवरण और आंतरिक टंकी के बीच किस पदार्थ का इस्तेमाल किया जाता है? जानते हैं आप, ये हमारी गीजर है। गीजर में यहां आपका क्या है साथियों, ये मेरा हीटिंग एलिमेंट्स लगा हुआ है। हमेशा गीजर में हीटिंग एलिमेंट्स हम क्या करते हैं, हमेशा हीटिंग एलिमेंट्स हम क्या करते हैं साहब, ध्यान रखना, ये हम वर्टिकली लगाते हैं। कैसे लगाते हैं? वर्टिकली लगाते हैं। ठीक है, अब यहां पर ध्यान रखिएगा, आ, समझने वाली बात है कि यहां हीटिंग एलिमेंट जब हमारा लगा हुआ है, जैसे ही सप्लाई देते हैं हीटिंग एलिमेंट गर्म होकर हीट प्रदान करती है और उस हीट से करस्पॉन्डिंग सेक्शन के साथ जो आपका इधर के चैम्बर में पानी है वो पूरी तरह से गर्म होता है। दो चैम्बर हमारा है, एक चैम्बर ये आप देख रहे हैं और एक बाहर का चैम्बर है, बाहर का केस है। और इसी भीतरी और बाहरी केस के बीच में ये पीला पीला जो दिख रहा है वो ये वाला भाग है जिसको ग्लास उल कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? ग्लास उल कहते हैं। यह जो पार्ट है ना, ये क्या करता है, बाहर की गर्मी को भीतर और भीतर की गर्मी को बाहर आने नहीं देता है, यानी हीट को साथियों रोक करके रखता है। परिणाम ये होती है कि आपकी गर्म पानी लंबे समय तक गर्म रह जाती है और ठंडा पानी जो बाहर का है वह इस पर कोई असर नहीं डाल सकता, एटमॉस्फेयर का कोई असर नहीं पड़ सकता। तो इसीलिए हम दोनों टैंक के बीच में ग्लास उल लगाते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। चलिए, क्रॉबार प्रोटेक्शन यूनिट का इस्तेमाल डैश के लिए किया जाता है। बड़ा अच्छा प्रश्न है। क्रॉबार प्रोटेक्शन यूनिट साथियों, ये विशेष रूप से जो है ओवरलोड की सुरक्षा के लिए हम लोग करते हैं। और ओवरलोड में भी क्या होता है, ओवर वोल्टेज की परेशानी आती है। तो आप यहां पर स्पष्ट कह सकते हैं ओवरलोड के विरुद्ध लोड की रक्षा करने के लिए हम क्या करते हैं, इसका साथियों इस्तेमाल करते हैं। और ऐसा परिस्थिति में आपकी वोल्टेज के मान में भी क्या होती है, बेतहाशा वृद्धि होती है, इसका भी मान काफी ज्यादा बढ़ जाता है। ये सामने जो आपकी सर्किट है, यहाँ जीनर डायोड लगा है, ये हमारी सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर एससीआर है। तो हम लोग थायरिस्टराइज्ड सर्किट के माध्यम से इसे नियंत्रित करने का काम करते हैं। यहाँ आपका बल्ब लगा है जिसके द्वारा आप क्या करते हैं, इंडिकेशन आपको मिलती है कि परिस्थिति आपकी क्या है, सामान्य है या एबनॉर्मल हो रही है। ये सारी जानकारियां जो है आपको इसी से प्राप्त हो जाती हैं। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आइए, आमतौर पर ऑप्टिकल फाइबर केबल बनाने के लिए कौन सी सामग्री प्रयोग में ली जाती है? नाम से ही स्पष्ट पता चल रहा है, ऑप्टिकल फाइबर केबल। ठीक है, आइए साथियों, तो ऑप्टिकल फाइबर केबल हमारा जो है ये आपका प्रकाश को देख लीजिए, आप सब जानते हैं लाइट हमेशा कैसे जाती है, स्ट्रेट लाइन में जाती है। लेकिन जो हमारी ऑप्टिकल फाइबर है इसने एक बिल्कुल क्या किया, एक चमत्कार का काम किया। दैट मीन जब से हम इसका डेवलपमेंट किए हमारे लिए बहुत आसान हो गया। कंप्लीट टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन आप इसके द्वारा करा सकते हैं, यानी किसी भी दिशा में किसी भी तरीके से अगर आपकी आ, प्रकाश गमन कर रही है, प्रकाश निश्चित रूप से पास कर रही है, तो बहुत आसानी से ये पॉसिबल हो जाता है कि हम किसी भी दिशा से प्रकाश को क्या कर सकते हैं, टोटल का टोटल लेकर इसके द्वारा जा सकते हैं। यहां पर प्रकाश किरणें, ये आपका कोर है, यहाँ ऊपर से क्लैडिंग हमने किया है और सबसे लास्ट में प्लास्टिक की कोटिंग है, प्लास्टिक का इन्वेलप लगा हुआ है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है साथियों। अब यहां ध्यान दीजिए, आमतौर पर जो हमारा ऑप्टिकल फाइबर केबल है उसमें हम यूज किसका कर रहे हैं, पारदर्शी प्लास्टिक का करते हैं। यहां भी आप तस्वीर के माध्यम से समझ रहे हैं कि बाहर के लेयर में हमने क्या किया है, प्लास्टिक की कोटिंग की है साथियों। तो जनरली हमें थोड़ी पूरी तरह से विजुअलाइजेशन होता रहे तो हम ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक का क्या करते हैं, यूज करते हैं। आजकल इसका इस्तेमाल थोड़ा बढ़ता जा रहा है और आपको जानकर खुशी होगी, रिलायंस इंडिया, जो रिलायंस इंडस्ट्रीज है मुकेश अंबानी की, सबसे बड़ा नेटवर्क जो ऑप्टिकल फाइबर का है वो उन्हीं का है, पूरे देश पूरी दुनिया में बिछा हुआ है। यानी आपके हिंद महासागर के भीतर समुद्री तट में, समुद्र के नीचे ऑप्टिकल फाइबर का जाल जो है वो बिछाया हुआ है साहब आपके भारत के ही रिलायंस इंडस्ट्री का। चलिए आगे बढ़ते हैं। विद्यार्थी जी ध्यान दीजिएगा, डैश के मामले में विशेष प्रकार के सॉकेट और प्लग क्या होते हैं, आवश्यक होते हैं। चलिए किसके मामले में आवश्यक होते हैं? डैश के मामले में विशेष प्रकार के सॉकेट और प्लग लगाते हैं। साथियों अब एक छोटी सी बात समझिए, आपके सामने क्या है, ये है सब स्टेशन। सब स्टेशन के एक छोर से सप्लाई आई, फिर इधर से इस मोहल्ले को गई, इस मोहल्ले को गई, फिर यहां से इसको गई। अगर यहां बाधा उत्पन्न हो जाती है तो आप देख रहे हैं सारा डिस्टर्ब हो जाएगा। यहां फॉल्ट अगर हो जाती है तो डिस्टर्ब हो जाएगा। ये मेरा रिंग मैन सिस्टम है। रिंग मैन सिस्टम जो है, ठीक है, हमारा रिंग मैन सिस्टम है। रिंग मैन सिस्टम जो है साथियों, इसमें हम नजदीक के बिल्कुल क्या करते हैं, आप ध्यान रखिएगा, जो आपके सब स्टेशन के नजदीक का क्षेत्र है, नियर अबाउट का एरिया है, वहां पर हम लोग क्या करते हैं, सप्लाई देने का काम करते हैं, ठीक है। और फिर आपकी हल्के लोड, हल्का जो लोड है उसको देने का काम करते हैं। हैवी लोड के साथ इसको जोड़ने का प्रयास नहीं करते। प्लस इसका रेंज भी कम होता है। इन्हीं सारी बातों को प्लस डिपेंडेंट भी क्या है, एक ही सब स्टेशन पर डिपेंड कर रहा है, एक से ज्यादा सब स्टेशन तो है नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। अब आइए यहां पर ध्यान देते हैं कि हमारी जो रिंग मैन प्रणाली है, यहां पर ही आपको सॉकेट और प्लग क्या करना पड़ेगा, आपको अपनी जरूरत के हिसाब से इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि ये विशिष्ट इस्तेमाल है। विशिष्ट इसीलिए मैं कह रहा हूं साथियों, उसके पीछे का जो मेरा कारण है वो मुख्य कारण है कि आपको खोल करके, प्लग को खोल करके दूसरी जगह भी आप लगा सकते हैं। ऐसी परिस्थितियां आपको बार-बार आती रहती हैं, इसलिए आप ऐसा करते हैं। अगर हमने नहीं बेहतर क्वालिटी लेने का प्रयास किया, स्पेशल स्ट्रक्चर लेने का प्रयास किया, तो खोलकर दूसरी जगह लगाना या फिर उसको चेंज करना, टेम्पोररी अरेंजमेंट करना, ये सब संभव नहीं होगा, इसलिए आवश्यक हो जाता है। चलिए अगला प्रश्न, इलेक्ट्रिक मशीनों का फ्लक्स लीकेज गुणांक किसके बीच होता? बहुत अच्छा प्रश्न है। सबसे पहले हम आते हैं लीकेज फैक्टर। लीकेज फैक्टर विद्वानों ये क्या होता है? हमारी लीकेज फैक्टर होती है टोटल फ्लक्स, क्या होती है? Total flux by useful flux. क्या होती है? Total flux by useful flux. आप सब जानते हैं हमारी जो मैग्नेटिक कपलिंग है उस दौरान हमारी टोटल फ्लक्स क्या होती है? हमेशा ग्रेटर होती है किससे? फाई यूजफुल से। यानी टोटल जो फ्लक्स उत्पन्न हो रही है वो आपके यूजफुल फ्लक्स से क्या होती हैं? अधिक रहती हैं। बहुत परिस्थिति वैसी होगी तो बराबर हो जाएगी, जितना फ्लक्स डेवलप किया सारा का सारा फ्लक्स अपने करस्पॉन्डिंग सर्किट को दे देगा, यही हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं। यानी बहुत प्रयास करिएगा तो वन मान हो सकता है यूजफुल फ्लक्स का, बराबर हो सकता है। लेकिन जब बराबर होगा हंड्रेड परसेंट कपलिंग होगी, ऐसी परिस्थिति समान रूप से हो नहीं पाती है, आइडियली पॉसिबल है, प्रैक्टिकली नहीं। इसलिए हम ये कंसीडर करते हैं मेरा टोटल फ्लक्स ज्यादा होता है किससे? आपके यूजफुल फ्लक्स से। तो फाई टोटल क्या हो गया? फाई यूजफुल बटा फाई टोटल बटा फाई यूजफुल हो गया। इसका मान आप देख ही लिए, ऊपर बड़ा नीचे छोटा, तो एक से इसका मान क्या होगा? बड़ा ही होगा। तो नॉर्मली हम लोग इलेक्ट्रिकल मशीन के लिए जो डिवाइस लेते हैं, जो भी मैग्नेटिक मटेरियल लेते हैं, वहां लीकेज फ्लक्स का मान 1.1 से 1.25 के बीच होता है। और आप जानते हैं ज्यादातर हम लोग सिलिकॉन किसका प्रयोग करते हैं? ज्यादातर हम लोग साथियों सिलिकॉन स्टील का, ठीक है, क्या करते हैं? सिलिकॉन स्टील का प्रयोग करने का प्रयास डिफरेंट टाइप्स ऑफ मशीन में किया करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों, नोट करिएगा विद्यार्थियों, बहुत अच्छा प्रश्न है।
बिल्कुल, मेरे जितने भी साथी अभी इस बात को लेकर कंफ्यूजन में हैं कि कूपन कोड नहीं लग रहा है, तो आपको स्पष्ट ये सूचना दे दी गई है, 499 या 499 से ऊपर, ठीक है, 499 से ऊपर, उससे ज्यादा प्राइस का जो बैच है उसी बैच में कूपन का कोड लगेगा, बाकी किसी में कूपन का कोड नहीं लगेगा। चौधरी जी, BSPHCL की बुक आपको अगले सप्ताह में उपलब्ध हो रही है, जरा भी चिंता ना करें, ठीक है। और बहुत ही क्वालिटी के साथ रुक्मिणी प्रकाशन से बुक आपके बीच बहुत जल्द आ रही है। अगला प्रश्न है, आर्टिफिशियल हार्ट पंप जैसे बायोमेडिकल उपकरण है, आमतौर पर इस्तेमाल होने वाला मोटर कौन सा होता है? तो हमारा जो बायोमेडिकल इंस्ट्रूमेंट है या फिर आपका हार्ट में पंप लगाना है, ये सारी चीजें ऐसी होती हैं जो वाइब्रेशन लेस होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? वाइब्रेशन लेस होनी चाहिए, ठीक है, इसमें कोई शक नहीं है, वाइब्रेशन लेस होनी चाहिए, ठीक है। आपको इंक्वायरी नंबर दे दिया गया है, इंक्वायरी नंबर पर आप बात करिए। आप अभी लाइव में पढ़ाई पर ज़्यादा फोकस करिए, अगर आप अभी ज़्यादा उन्हीं बातों पर फोकस करेंगे तो आपको हम पढ़ाने में कहीं न कहीं बाधा पहुंचेगी। तो पढ़ाई को लेकर कंसंट्रेट रहिए, नौकरी करना है साथियों, इसमें कोई शक नहीं है। सुनील कुमार यादव जी, बुक के प्रश्न जो होंगे वह सभी प्रश्न बाइलिंगुअल होंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में होंगे, और जो सॉल्यूशन होगा उसका एक्सप्लेनेशन हिंदी भाषा में ही रहेगा, ठीक है। किस भाषा में? हिंदी भाषा में ही रहेगा। आर्टिफिशियल हार्ट पंप, आर्टिफिशियल का मतलब ही होता है मनुष्य के द्वारा बनाया गया, जिसको हम लोगों ने डिजाइन किया है। तो जो आर्टिफिशियल हार्ट पंप होता है वह बिना ब्रश वाला डीसी मोटर होता है, क्योंकि इसमें आपका जितना भी उपकरण होता है सब कांस्टेंट वोल्टेज पे काम करता है, तो इसलिए आप क्या कहते हैं इसको, ब्रशलेस डीसी मोटर कहते हैं। ये हमारी मोटर देख लीजिए, यहाँ coil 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 field coil है, ये फील्ड मैग्नेट है साथियों, और इसमें कहीं से भी हम ब्रश का कनेक्शन नहीं करते, स्पार्किंग वगैरह की कोई चांसेस यहाँ पर नहीं होती। और स्वाभाविक सी बात है, आपका क्या होना चाहिए, कांस्टेंट स्पीड पर ऑपरेटेड। क्या होता है, कांस्टेंट स्पीड पर ऑपरेट करने वाली सारी डिवाइसेस होती हैं। क्या होती हैं? कांस्टेंट स्पीड पर ऑपरेट करने वाली सारी डिवाइसेस होती हैं। इस लेकर के जितना भी डिवाइस आप मेडिकली इस्तेमाल करते हैं वो सारे डिवाइस में आपका वोल्टेज भी कांस्टेंट रहना चाहिए, डेफिनेटली आपकी स्पीड भी क्या होनी चाहिए, कांस्टेंट रहनी चाहिए। इन्हीं सारी बातों को, वाइब्रेशन लेस भी होना चाहिए, है ना। इन सभी बातों को ध्यान में रख करके हम क्या करते हैं साहब, ब्रशलेस डीसी मोटर का इस्तेमाल करते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं।
शुरुआत में कौन कौन से उपकरण को उच्च वोल्टेज की आवश्यकता होती है, यानी हाई वोल्टेज हमें किसे देना पड़ता है, बड़ा अच्छा प्रश्न है, ठीक है। अब आइए हमारा स्विच गियर, स्विच गियर के बारे में आप जानते हैं, यह हमारे प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दैट मीन्स आपकी जितनी भी हमारी स्विच गियर के अंदर आपकी different types of circuit breakers वगैरह सब इसी के अंदर आ जाती हैं। तो जो हमारा सुरक्षा के निमित्त जितने साधन होते हैं वो स्विच गियर के अंदर आ जाते हैं। सिस्टम को प्रॉपर तरीके से ऑपरेट करना ये एकमात्र उद्देश्य होता है। अंडर वोल्टेज रिले के नाम से ही आपको पता चल रहा है कि वोल्टेज के मान को क्या करेगा, निर्धारित से कम रखने का प्रयास करेगा, या कम से निर्धारित से कम होता है तो ट्रिप करके सब सिस्टम को सप्लाई से दूर कर देगा, सुरक्षा प्रदान करेगा। प्रेशर कॉइल का इस्तेमाल हम लोग कहाँ करते हैं, वाट मीटर में करते हैं। किसमें करते हैं, वाट मीटर में। यहाँ पर करंट कॉइल और प्रेशर कॉइल होती है। ये प्रेशर कॉइल जो होती है रजिस्टिव नेचर की होती है और इस प्रेशर कॉइल की मदद से हम वोल्टेज को मापने का काम करते हैं। किसको मापने का काम करते हैं, वोल्टेज को मापने का काम करते हैं, ठीक है। अब रहा आपका लाइटिंग अरेस्टर। क्या रहा साथियों, लाइटनिंग अरेस्टर। तो lightning arrester definitely high voltage पर काम करती हैं। ये आपके अलग अलग प्रकार के हमारे लाइटनिंग अरेस्टर हैं जो आसमानी बिजली करकती हैं। क्या है, जो आसमानी बिजली करकती हैं, उन करकती हुई बिजली को एक्सेप्ट करके, रिसीव करके आप फिर क्या करता है, ग्राउंड में, ग्राउंड के साथ इसका कनेक्शन कर देते हैं। और जब ग्राउंड के साथ इसका कनेक्शन करते हैं तो जो है साथियों सारी एक्सेसिव करंट, धड़ल्ले से लीकेज करंट पृथ्वी में चली जाती है। आप पूरी तरह से सेफ और सुरक्षित हो जाते हैं और आपका कोई नुकसान नहीं होता, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन एक बात बता देता हूं, क्या बहुत सारे लोग क्या करते हैं साथियों, बहुत सारे लोग अपने छत पर रड निकाल देते हैं और उस रड के साथ जो हमें कॉपर का तार या जीआई का तार लगाना है और उसको अर्थ के साथ कनेक्ट करना है साइड से ले जा करके, ये काम नहीं करते। तो जो अर्थ के साथ हमारे कंडक्टर को, अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर को नहीं जोड़ते, तो वो अपने घर पर ही सभी बिजली को बुलाना चाहते हैं। ऐसी परिस्थिति में उनका घर क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक शॉक का साहब एक प्लेस बन जाएगा और पूरी तरह से नुकसान वहां झेलनी पड़ जाएगी, ठीक है। आइए विद्यार्थियों, एक छोटी सी बात बता दूं, आपके लिए हम प्रैक्टिस सेट लेकर आ रहे हैं रुक्मिणी प्रकाशन से, जिसमें 100 क्वेश्चन का 5 प्रीवियस ईयर के प्रश्नों का सॉल्यूशन रहेगा। 5 जो सेट प्रीवियस में हुआ था उसका डिटेल सॉल्यूशन बाइलिंगुअल भाषा में, हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन रहेंगे, आंसर हिंदी में रहेगा। बाकी 10 मॉडल सेट उसी पर बेस्ड रहेंगे। और दूसरा बुक जो होगा वो थ्योरी विथ न्यूमेरिकल का बुक होगा, जो स्पेशली बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के चैप्टर्स के साथ संकलित होगा। ये दोनों जानकारी है, सभी बच्चे इसको जान लें, ठीक है। सर्ज अरेस्टर, लाइटनिंग अरेस्टर, इसी को साहब तड़ित प्रग्राही भी कहा जाता है। चलिए।
आइए साहब, अगला प्रश्न है, बहत्तर कॉइल वाले डीसी मशीनों के लिए कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या कितनी है? बहुत अच्छा प्रश्न है साहब आपका। बहत्तर कॉइल है डीसी मशीन के लिए, कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या आपसे पूछ रहा है। कैसे करिएगा विद्यार्थी जी? बड़ा कष्टदायक क्वेश्चन आपसे पूछ दिया है। <laughs> बहुत अच्छा लॉजिक है। क्वेश्चन देख करके हम शांति से बैठ जाएंगे, ऐसा करना बेवकूफी होगी, क्योंकि क्या होता है हमारे डीसी मशीन में साथियों, याद रखना, डीसी मशीन में क्या होती हैं? कॉइल की संख्या, कॉइल की संख्या किसके बराबर होती है जी? कम्यूटेटर सेगमेंट के बराबर। किसके बराबर? कम्यूटेटर सेगमेंट के समान होती हैं। अब आइए जरा यहां पर, मेरे पास कॉइल की संख्या प्रश्न ने कितना कहा? बहत्तर, तो मेरा उत्तर भी क्या हो जाएगा? What should be the magnitude of commutator segment? विद्यार्थियों कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या भी क्या हो जाएगी? 72 हो जाएगी। राइट आंसर इज 72। नहीं तो क्या करते, अगर ये मालूम हमें नहीं है, अगर ये मालूम हमें नहीं है तो हम कुछ से कुछ करने लगते। बस ये याद रखना, कॉइल की संख्या कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या के बराबर होती है। कहां पर साथियों? डीसी मशीन में। इसलिए हमारा राइट आंसर है option number C. What should be the answer? Option number C. चलिए बहुत अच्छा विद्यार्थियों, सर इसमें एसबीओ का पोस्ट है क्या? साहब अब सिर्फ और सिर्फ टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड का पोस्ट है, एसबीओ एओ ये सब का पद अब नहीं है। अब डिपार्टमेंट में पहले घुसिए, उसके बाद इस पर सोचेंगे। जितने साथी अभी मेरे साथ लाइव हैं सब कमेंट करके बताइए और मुझे भरोसा दिलाइए कि आप लोग एक सीट कंफर्म करेंगे। मुझे कमेंट करके बताइए, मुझे, मुझे भी ताकत मिलेगी। तीन साल चार साल से कई सारे बच्चे मेहनत करते रहे हैं। आपका साथी शिव नारायण है, उसको मैं धन्यवाद देता हूं, वो लड़का बहुत प्रयास किया है। और भी कई सारे बच्चे हैं, लेकिन एक छोटी सी दुख की बात है, जिस हिसाब से गवर्नमेंट ने जेई के लिए कहा था, हमारे डिप्लोमा वाले छात्र बहुत उदास हैं, बहुत निराश हैं, चिंतित हैं। जेई के लिए इन्होंने बताया था 172, 190 के आसपास लगभग 200 प्लस पद खाली हैं। 200 प्लस पद खाली होने के बावजूद भी 200 प्लस पद खाली होने के बावजूद भी मात्र 40 पदों पर उन्होंने वैकेंसी निकाली है। बड़ा दुखद है। अगर एक्सटर्नल वैकेंसी 75% सीटों के साथ भरी जानी है तो क्यों उनके साथ अन्याय हुआ है, ठीक है कि नहीं? तो मेरी, मैं उनके साथ मैं दुख व्यक्त करता हूं। बाकी कई छात्र प्रोटेस्ट वगैरह के प्रयास में हैं, तो मुझे लगता है कि सहयोग करना चाहिए, ठीक है। जितने भी बच्चे हैं डिप्लोमा वाले वो सब भी प्रयास करिए, आईटीआई वाले छात्र जो हैं आसपास में उपस्थित होइए और जरूर उन लोगों को सपोर्ट करिए। इसके लिए मैं अलग से भी एक आ, अपील आप लोगों से कर लूंगा। चलिए, बुद्ध बैच जो है इसके बारे में मैं बता दूं। बुद्ध बैच ये स्पेशल बैच 11 तारीख से कल से स्टार्ट हो रही है। इस बैच में हम 15 मार्क्स का कंप्यूटर पढ़ाएंगे। ये कंप्यूटर की क्लासेस सुजय सर के माध्यम से होगी। सर बाइलिंगुअल भाषा में कंप्यूटर पढ़ाएंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में। इलेक्ट्रीशियन ट्रेड मेरे द्वारा होगा और यह ट्रेड की क्लासेस लाइव 3 घंटे ट्रेड की क्लासेस होंगी। ये आप माइंड मेकअप कर लीजिए। और यहां भी मैं हिंदी में आपका एक्सप्लेनेशन करूंगा, लेकिन सभी टेक्निकल टर्म आपको अंग्रेजी में बताऊंगा। समान रूप से आप इसको बाइलिंगुअल कह सकते हैं। जो इंग्लिश माध्यम वाले बच्चे हैं उनको भी दिक्कत महसूस नहीं होगी। अगर होगी कहीं भी तो वो पूछेंगे, मैं बेहिचक उनको बताऊंगा। ये मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में उपलब्ध है साथियों। और हमारा एप्लीकेशन तो आप जान ही रहे हैं, platform by navin kumar singh, इसी ऐप पर यह बैच उपलब्ध है। डिटेल इंक्वायरी आप seven zero seven zero one seven seven two four zero पे कर सकते हैं। ऑफलाइन में भी यह बैचेज उपलब्ध हैं मात्र 2100 में साथियों। सुबह 10 से 12 के बीच क्लास चलेगी और शाम आप ध्यान रखिएगा 4 से 6 के बीच, यानी टोटल 4 घंटे की क्लासेस यहां पर होनी है। आइए आगे बढ़ते हैं। बहुत अच्छा है ऋषिराज प्रजापति जी, उत्तर प्रदेश आपका घर है, बिहार में जॉब करने की इच्छा रखते हैं तो हम बिहार वाले पूरे देशवासियों का स्वागत करते हैं, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। रोटर शाफ्ट की मदद करने के लिए इस्तेमाल होने वाले बियरिंग आमतौर पर डैश होते हैं। साहब हमारी बॉल बियरिंग होती है, बुश बियरिंग होती है, मैग्नेटिक बियरिंग होती है, निडल बियरिंग होती है। जितना भी रोटर का शाफ्ट होता है, सारे शाफ्ट कहीं न कहीं क्या होते हैं, असेंबल होते हैं। सारा शाफ्ट क्या होता है, असेंबल होता है साथियों। और आपका जो शाफ्ट है, हमारा एंड दोनों तरफ जो आखिरी छोर है, इधर का छोर, दाहिने साइड का, बाएं साइड का, आखिर कहीं टिकाएंगे तो, अगर ये मान लीजिए मेरा शाफ्ट है, इसको घुमाना है तो दोनों तरफ कहीं ना कहीं तो आपको होल्ड करने के लिए प्लेस चाहिए। अगर आप इसको होल्ड नहीं कर पाएंगे तो ये घूमेगा कैसे? ये आस, ये हवा में तो घूम नहीं सकता, झूल नहीं सकता। इसके लिए हमें इधर भी इधर भी क्या करना पड़ता है, सपोर्ट देना पड़ता है। और वो सपोर्ट हम किसके माध्यम से देते हैं, आपको दोनों तरफ के एंड रिंग के माध्यम से, एंड कैप के माध्यम से, और उसी एंड कैप में एंड सेक्शन में क्या रहता है, दोनों तरफ का जो ढक्कन है उसी पे आपका बियरिंग लगा होता है, बियरिंग पे साफ टिकी रहती है और देन इसका मूवमेंट बहुत आसानी से होता है। और वो बियरिंग हमारी बॉल बियरिंग होती है, जो तस्वीर आपके सामने साहब है। Right answer is dear friend option number A, ball bearing. चलिए साथियों, किसी दो ट्रांसफार्मर में 150 वाट का आयरन लॉस है, क्या है हमारी आयरन लॉस है 150 वाट, 250 वाट का फुल लोड पे कॉपर लॉस होता है, कॉपर लॉस आपका 250 वाट है। अब आपसे कह रहा अधिकतम दक्षता कब मिलेगी, जब टोटल लॉस क्या हो जाए। आप जानते हैं मैक्सिमम एफिशिएंसी हमारे ट्रांसफार्मर में तब मिलती है, ट्रांसफार्मर में कब मिलेगी, जब आपका क्या हो जाए, पीआई के बराबर क्या हो जाए, पीसीयू हो जाए, यानी कॉपर लॉस किसके बराबर हो जाए, आयरन लॉस के बराबर हो जाए। विद्यार्थियों अब यहां ध्यान दीजिएगा, हमारी जो आयरन लॉस है उसके दो कंपोनेंट हैं, hysteresis plus eddy current loss. Hysteresis loss जो है साथियों, ये आप जानते हैं अच्छी क्वालिटी के मैग्नेटिक मटेरियल का इस्तेमाल करने से कम हो जाती हैं। एडी करंट लॉस जो है वो आप जानते हैं आपका क्या होता है, तो स्वाभाविक रूप से साथियों एडी करंट लॉस आपकी थीन लैमिनेशन से, पतले लैमिनेशन से खत्म हो जाती हैं। मैं एक छोटा सा रिलेशन यहां लिख देता हूं। हिस्टेरेसिस लॉस का मान होता है K H B M to the power 1.6 F into V होता है, जहां भी आपका वॉल्यूम है। उसके बाद साहब पीई एडी करंट लॉस का मान होता है K E B M square F square T square into V, जहां टी आपकी क्या है, थिकनेस ऑफ लैमिनेशन, टी आपकी क्या है, थिकनेस ऑफ लैमिनेशन है साथियों, लैमिनेशन की मोटाई। यहां से क्या कंसेप्ट आपको पता चला, अगर आप क्या करते हो, अगर आप थिकनेस मोटा इंसुलेशन करते हो तो मेरी एडी करंट लॉस बढ़ जाती है। हमेशा हम ध्यान रखते हैं कि इंसुलेशन कैसा होना चाहिए, पतला होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है साथियों। अब ये दोनों लॉस हमारी क्या हैं, कांस्टेंट होती हैं, इसका लोड के वेरिएशन से कोई लेना देना नहीं होता है। लोड में परिवर्तन होने पर भी यह बिल्कुल बदलता नहीं है। बिल्कुल सही कहा तुमने शिवनारायण। हमारी राइट यहां पर क्या मैग्नीट्यूड हो जाएगी, आप यहां देख लीजिए साहब, हमने पीआई के बराबर किसको कर दिया, पीसीयू के कर दिया, यानी दोनों का मान हो गया 150।
पीआई भी 150, पीसीयू भी 150। अब आपका टोटल लॉस निकालिए क्या हो जाएगा। ऐसी परिस्थिति में टोटल लॉस मेरी PI plus PCU, copper plus iron loss, iron पहले से 150 है, मैक्सिमम एफिशिएंसी की कंडीशन के कारण मेरा कॉपर भी 150 हो गया, तो हम यहां भी क्या लिख दे 150। Finally we get how much magnitude, 300 watt. तो आप ध्यान रखिएगा अगर ऐसी परिस्थिति होती है तो 300 वाट पर हमारी इफिशिएंसी क्या होंगी, मैक्सिमम होंगी। Right answer is option number B. चलिए आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे और आप कॉपी में भी जरूर सारे बच्चे नोट करेंगे। जिन भी छात्रों को इस बार 2000 में अपना एक सीट लेना है जरूर लिख लिख करके प्रैक्टिस करेंगे और 2 महीने तन मन धन पूरा समर्पण सिर्फ और सिर्फ किस पर होना चाहिए, पढ़ाई पर होनी चाहिए। ये मौका हाथ से जाना बिल्कुल नहीं चाहिए साथियों। आइए अगला प्रश्न, ब्लॉक्ड रोटर टेस्ट में स्लिप डैश के बराबर होता है। मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं, मेरा जो ब्लॉक्ड रोटर टेस्ट होता है इसमें हम लोग क्या करते हैं, रोटर के स्पीड को कर देते हैं जीरो, यानी रोटर को घूमने नहीं देते हैं। रोटर मेरा क्या रहता है, बिल्कुल साथियों क्या रहता है, ध्यान रखिएगा, रोटर हमारी क्या होती है पूरी तरह से साथियों बिल्कुल उसको रोक देते हैं किसी अपरेटस का इस्तेमाल करके या फिर आप आ, सॉफ्ट क्लॉथ का इस्तेमाल करके पूरी तरह से उसको क्या करिए, रोक दीजिए। और जब रोक देंगे तो फिर हम यहाँ पे लगाते हैं वाट मीटर, दो वाट मीटर का यूज करते हैं, थ्री फेज का हम कनेक्शन रखते हैं, सप्लाई भी थ्री फेज का देते ही देते हैं। यहाँ पर ये अमीटर मेरी सीरीज में, वोल्ट मीटर मेरा क्या होता है, पैरेलल में लगा होता है। इनपुट वोल्टेज को एडजस्ट करने के लिए ऑटो ट्रांसफार्मर का भी प्रयोग करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, ताकि शुरुआती करंट को यह क्या कर सके, कम कर सके और हमारा कॉइल डैमेज ना हो। जब रोटर मेरा ब्लॉक्ड हो जाता है वैसी परिस्थिति में साथियों हमें ब्लॉक रोटर टेस्ट से कौन सी लॉसेस कैलकुलेट होती हैं, कॉपर लॉसेस को हम कैलकुलेट करते हैं। ये बिल्कुल आपके शॉर्ट सर्किट टेस्ट जो ट्रांसफार्मर का होता है उसी के जैसा है। क्या है ये, शॉर्ट सर्किट टेस्ट जो ट्रांसफार्मर में होता है उसी की तरह यह है, बिल्कुल मिलता जुलता, उसमें कोई शक नहीं है। अब हमसे कह रहा है स्लिप, तो स्लिप तो आप जानते हैं N S minus N R by N S होता है। मेरा एन एस यहाँ है लेकिन एन आर जीरो हो गया, एन एस भी मेरा क्या है यहाँ पर कुछ ना कुछ है। अब यहाँ ध्यान दीजिए साथियों, N S minus N R मैंने बटा एन एस, तो ये जीरो, तो टोटल हो गया एन एस बटा एन एस, तो फाइनली आप क्या लिखिएगा वन, तो मेरा क्या हो जाता है वन हो जाता है साथियों ब्लॉक रोटर टेस्ट के दौरान आपकी स्लिप की मात्रा।
क्या होती है? वन हो जाती है। चलिए मनीष जी, निगेटिव मार्किंग नहीं है, नॉर्मलाइजेशन होने के कारण नंबर कम होता है, लेकिन जो ऑफलाइन टेस्ट हमने कंडक्ट किया है, मैंने आप सभी छात्रों के परफॉर्मेंस को बेहतर तरीके से चेक करने के लिए, ठीक है, परफॉर्मेंस को बेहतर बेहतर तरीके से चेक करने के लिए मैंने जानबूझ करके 0.25 हमने करवा दिया है निगेटिव, ताकि आपको ये अंदाजा रहे कि मेरा नॉर्मलाइजेशन से मार्क घटेगा तो हम इस लेवल पर हैं, नहीं तो आप लोग जल्दी खुश हो जाते हैं। जल्दी खुश नहीं होना है, सिलेक्शन लेकर खुश होना है। साथियों, इंडक्शन मोटर के स्टेटर फ्रेम में सिलिकॉन स्टील के टुकड़े आमतौर पर कितनी मोटाई के साथ होते हैं? तभी इंडक्शन मोटर का हमने एक तस्वीर देखा था, ये हमारा तस्वीर देखिए, यहाँ पर इंडक्शन मोटर की तस्वीर आपके सामने आ रही है, हमने जस्ट अभी देखा था साथियों, ये रही तस्वीर। इंडक्शन मोटर की जो ये स्ट्रक्चर्स हैं ये हमारी किसकी बनी हुई हैं? सिलिकॉन स्टील की बनी है, ठीक है, किसकी बनी है? सिलिकॉन स्टील की। सिलिकॉन स्टील देने से लो रिलक्टेंस पाथ होता है, फ्लक्स का एसोसिएशन बहुत अच्छे तरीके से होता है, इसीलिए हम इसका क्या करते हैं, प्रयोग साथियों करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अब आपसे कह रहा है कि हम सिलिकॉन स्टील का टुकड़ा इस्तेमाल करते हैं, उसमें थिकनेस कितना रखते हैं इंसुलेशन का, तो साहब 0.5 mm रखते हैं। क्या रखते हैं? 0.5 mm। और सिलिकॉन की मात्रा भी जो होती है ना, वो आपका तीन प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होती है, बहुत करिएगा पाँच परसेंट तक ले जाइएगा। ऐसा इसीलिए क्योंकि सिलिकॉन जो है वो भंगुर नेचर का होता है। कैसा होता है? ब्रीटल नेचर का होता है। और यदि आपने मोटाई बढ़ा दी, यदि आपने क्या की, मोटाई बढ़ा दी, जैसे हमारा ये सिलिकॉन की पर हमने थी लेमिनेशन किया, अगर हम लेमिनेशन की लेमिनेशन की मोटाई ज़्यादा कर देते हैं तो कहीं ना कहीं क्या होता है, लेमिनेशन ज़्यादा मोटा करते हैं तो मेरा एडी करंट लॉस तो बढ़ता ही बढ़ता है, एडी करंट लॉस बढ़ता ही बढ़ता है। और दूसरा क्या समस्या होता है साथियों, तो ध्यान रखिएगा, चुंबकीय गुण भी कमजोर हो जाती है। क्या होती है? चुंबकीय गुण, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी भी क्या होती हैं, यह भी आपकी साथियों कम हो जाती हैं, इसमें कोई शक नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिन छात्रों ने विद्युत बैच ले लिया है उन्हें कोई बैच लेने की जरूरत नहीं है, उन्हें सिर्फ टेस्ट देना है, प्रैक्टिस करना है। इच्छा है तो ब्रह्मास्त्र बैच लेकर के डेली टेस्ट का प्रैक्टिस करिए, ठीक है, उनको सिर्फ प्रैक्टिस करना है। साथियों, लैंप के साथ सीरीज में जुड़ती हुई वाइंडिंग के बीच इंसुलेशन परीक्षण करते समय यदि कॉइल के बीच कोई डेड शॉर्ट सर्किट है तो लैंप क्या होगा? कह रहा है लैंप से हमने वाइंडिंग को जोड़ा है, आज जोड़ने के बीच में जब इंसुलेशन का टेस्ट कर रहे थे तो मेरा कॉइल क्या हो गया, कहीं पता चला कि वहां पर शॉर्ट सर्किट है, यानी कॉइल का वह हिस्सा क्या है साथियों, शॉर्टेड है।
अब ऐसी परिस्थिति में डेड शॉर्ट सर्किट में लैंप क्या करेगा, पूरा प्रकाश देगा, और शॉर्ट सर्किट होने की स्थिति में धारा ज्यादा बहती है और श्रेणी में जोड़ा जाएगा तो टेस्ट लैंप क्या करेगा, पूर्ण रोशनी देगा। तो अब स्पष्ट सी बात है क्या हो जाएगा, लाइट में कोई परिवर्तन नहीं है, धारा मेरी क्या है साहब, जा ही रही है, धारा का प्रवाह हो रहा है, इनकैंडेसेंट बल्ब है, आई स्क्वायर आर टी आपका हीट लॉस हो रहा है, हीट लॉस होने के कारण उष्मा हमें ज्यादा प्राप्त हो रही है, उष्मा प्राप्त ज्यादा हो रही है, स्वाभाविक सी बात है बल्ब आपका जल रहा है। चलिए नेक्स्ट आइए, liquid type H B H R C fuse में कांच का एक ट्यूब किससे भरा होता है? बहुत अच्छा प्रश्न है। H B H R C, high voltage H R C, high voltage H R C होता है आपका हाई रप्चरिंग कैपेसिटी। क्या होता है? हाई रप्चरिंग कैपेसिटी। ये है आपकी तस्वीर। यह भी आप जानते हैं रीवायरेबल नहीं होता है, एक बार जब डैमेज हो गया तो दोबारा फिर नया ही लगाना पड़ता है, मरम्मत आप इसकी नहीं कर सकते हैं साथियों। यहाँ फ्यूज लिंक है, ये कॉर्क है, लिक्विड हमने यहाँ पे भरा है, इसलिए तो नाम दिया है ना लिक्विड एचआरसी फ्यूज है ना साथियों। ये फ्लेक्सिबल आपकी क्या है, कनेक्शन है, और यहाँ आपका क्या है साथियों, अंदर में पूरी तरह से ग्लास का ट्यूब है, उसके अंदर हमने इसको सेट किया है। यहाँ एक पेपर का स्ट्रक्चर रहता है, वो काला जब पड़ जाता है तो हम समझ जाते हैं मेरी फ्यूज क्या हो गई, डैमेज हो गई साथियों, ठीक है। तो अब इस ट्यूब में हम भरते क्या हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है साथियों। इस ट्यूब में हम भरते हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड सी सी एल फोर भरते हैं, और ये सी सी एल फोर जो है ये हमारा कार्बन टेट्राक्लोराइड है। ये आपका किस रूप में मौजूद होता है, लिक्विड के रूप में। और आप जानते हैं सी सी एल फोर हमारा क्या होता था, अग्निशामक भी होता था, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, C T C fire extinguisher के नाम से जानते थे। किस नाम से, C T C fire extinguisher के नाम से हम इसको क्या करते हैं, जानते हैं साथियों। यह बिजली से लगी आग को बुझाने में क्या करता है, काम करता है। Right answer is option number B. चलिए, यहां जो तस्वीर आप देख रहे हैं, यह तस्वीर आपकी किसकी है साथियों, ट्रॉपेड्योर केबल की है। किसकी है, ट्रॉपेड्योर केबल की है, इसमें कोई शक नहीं है। आइए आगे बढ़ते हैं। सबमरीन में इसका इस्तेमाल होता है ट्रॉपेड्योर केबल का, और ये सबमरीन में इस्तेमाल करने के पीछे कारण है कि यह पानी के अंदर बड़े आराम से साथियों, क्या है, यह क्या होती हैं, पानी के भीतर बड़े आराम से काम करती हैं और यह आपकी टॉर्पेडोर केबल है, प्लास्टिक कोटेड होती हैं, जल का इस पर कोई असर नहीं पड़ता है। इसके अंदर हम लोग गट्टा पर्चा का भी इस्तेमाल करते हैं। गट्टा पर्चा का इस्तेमाल करने से वह नमी को क्या करता है, सोखने की क्षमता बिल्कुल नहीं होती है, ज़्यादा तापमान नहीं सह सकता, लेकिन अंदर ही अंदर समुद्र के नीचे बड़े आराम से क्या होता है साहब, इस्तेमाल में लिया जाता है। विशाल जी, मैंने कई बार कहा है निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, नॉर्मलाइजेशन होता है जिससे मार्क्स रिड्यूस करता है। इन्हीं बातों को ध्यान में रख करके हमने जो ऑफलाइन टेस्ट लिया है उसमें 0.25 निगेटिव मार्क्स हमने रख दिया है, ताकि आप सब लोग क्या कर सकें, प्रॉपर तरीके से साथियों अपनी तैयारी को मजबूती दे सकें। ठीक है, टेस्ट के लिए मैं बार-बार कह रहा हूं, platform ऑनलाइन टेस्ट एप्लीकेशन है, उसको डाउनलोड करिए और उस एप्लीकेशन पर आप बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड BSPHCL का टेस्ट वहां से परचेज करिए। ठीक है, 11 को जो बैच स्टार्ट होगा वह इलेक्ट्रिक ड्राइव चैप्टर से स्टार्ट होगा और बिल्कुल जो हमारा चैप्टर है बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का 18 चैप्टर, वहीं से 11 तारीख वाला बैच चालू होगा। ठीक है, घबराइए मत, खाली पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। आइए साहब, अगला प्रश्न है, कंडक्टर की बंडलिंग का मुख्य उद्देश्य क्या है? हमारी जो कंडक्टर उसकी बंडलिंग, ये सेपरेटर हमारा लगा हुआ है जो तीनों के बीच दूरी क्या करता है, मेंटेन करता है, ताकि हवा जब हो या स्विंगिंग ऑफ एयर हो तो वैसी परिस्थिति में किसी भी हाल में साथियों हमारी तार आपस में सटे नहीं। अगर ये सारी तार आपस में क्या होती हैं, सट जाती हैं, तब क्या होता है, जब सारी तार आपस में क्या होती हैं, नजदीक नजदीक हो जाती हैं, तो चारों ओर आयनाइजेशन ऑफ एयर होता है और उस आयोनाइजेशन ऑफ एयर से, ठीक है, आयोनाइजेशन ऑफ एयर से हमारी क्या होती है, स्वाभाविक सी बात है, शॉर्ट सर्किट की समस्या आती है, आपका कोरोना लॉसेस बढ़ना चालू होता है, ये सारी परेशानी हो जाती है साथियों। तो फाइनली हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं इंटरफेरेंस को क्या करने के लिए, कम करने के लिए। रेडियो इंटरफेरेंस को भी क्या करता है, कम करता है, कोरोना को भी क्या करता है साहब, कम करता है। साथ ही साथ आपके स्किन प्रभाव से भी क्या होता है, हमें बचत होती है। ये सारी चीजों से हम बच पाते हैं, हमारे लिए काफी फायदेमंद है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथी। अब आइए मैं आपसे एक छोटी सी जानकारी आपको दे देता हूं। हमारा ब्रह्मास्त्र टेस्ट सभी टेक्निकल परीक्षाओं को ध्यान में रखकर चलाया जा रहा है। ये टेस्ट आपको मिलेगा platform ऑनलाइन टेस्ट ऐप पर, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में मिलेगा। शाम 6 पीएम से 7 पीएम के बीच में आपकी 20 क्वेश्चन की डेली टेस्ट होगी और उस 20 प्रश्नों का डेली डिस्कशन कराया जाएगा। अभी जो यह 20 क्वेश्चन होगा वो बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के जितने 18 चैप्टर हैं उन्हीं को ध्यान में रखवा करके और तब यह किया जा रहा है ताकि आपका बेहतर प्रैक्टिस हो और आपको बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में फायदा मिले। ठीक है, आइए साहब, नॉर्मलाइजेशन में नंबर घट भी सकता है यादव जी, बढ़ भी सकता है, ठीक है, लेकिन बढ़ने की संभावना कम है, घटने की संभावना ज्यादा है, क्योंकि यहां पर नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला रेलवे के तरह नहीं है, यहां फॉर्मूला अलग है, इसीलिए। चलिए, किसी आदर्श ट्रांसफार्मर का वोल्टेज रेगुलेशन कितना होता है? सबसे पहले तो आइए हम लोग बात करते हैं आदर्श ट्रांसफार्मर कहते किसको हैं। आदर्श ट्रांसफार्मर, आदर्श ट्रांसफार्मर जो हमारा होता है आइडियल ट्रांसफार्मर, इसमें आप ध्यान रखिएगा हमारी लॉसेस कितनी होती हैं, 0%। फ्रिक्शन लॉस तो ऐसे ही इसमें होता ही नहीं है, यह भी 0%। तीसरा कॉपर लॉस 0, चौथा आयरन लॉस 0, पांचवा इफिशियंसी 100%। यानी आपका ना आयरन लॉस है ना कॉपर लॉस है ना वाइंडिंग के रेजिस्टेंस के कारण कुछ प्रॉब्लम है, कहीं कोई परेशानी नहीं है, सब कुछ आइडियली आपका क्या होता है, जीरो होता है। जब सब कुछ जीरो होता है, 100% इफिशियंसी होती है, तो अब आप तो याद, आपको तो अब समझ में आ ही गया कि यहाँ रेगुलेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी वोल्टेज भी कांस्टेंट रहेगी। क्या होगा साथियों, वोल्टेज भी कांस्टेंट रहेगी, वोल्टेज के मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, वोल्टेज के मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा। और आपका जो परसेंटेज वोल्टेज रेगुलेशन होता है ट्रांसफार्मर में होता है no load voltage minus full load voltage अब बटा नो लोड वोल्टेज गुना 100, ठीक है। और ये नो लोड कहाँ का, सेकेंडरी का, ये फुल लोड कहाँ का, सेकेंडरी का, ये नो लोड कहाँ का, सेकेंडरी का। तो साथियों आप सदैव याद रखिएगा, नो लोड की वोल्टेज माइनस फुल लोड की वोल्टेज अब बटा क्या हो जाएगी, नो लोड की वोल्टेज। यह जो रेशियो होता है, यह जो रेशियो होता है, ध्यान रखिएगा साथियों, उसमें क्या हो जाएगा, मान घटेगा। और वोल्टेज रेगुलेशन जितनी कम होती है उतना बेहतर माना जाता है। हमेशा याद रखिएगा, lower will be the value of, क्या याद रखिएगा, lower will be the value of Voltage regulation considered as best voltage regulation, considered as best voltage regulation. जितना कम मान होता है उतना बेहतर माना जाता है, और ये वोल्टेज रेगुलेशन वोल्टेज के मान में होने वाले फ्लक्चुएशंस को बताती हैं, इसलिए आप श्योर हो जाइए अगर वोल्टेज फ्लक्चुएट नहीं करेगा तो हमारे लिए बहुत बेहतर है। आइए चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। इसमें कौन सा परिपथ वियोजक सबसे कम आर्क ऊर्जा का उत्पादन करता है? सबसे कम आर्क आपको कहां पर प्राप्त होगी? बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है साथियों। आप सबको मैं बता दूं, मेरा जो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर है, एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर में हम क्या करते हैं, एक यहां देख लीजिए एयर रिजर्वायर का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? रिजर्वायर का यूज करते हैं। यह जो रिजर्वायर है इसमें हम लोग प्रेशर में हवा देते हैं 30 केजी प्रति सेंटीमीटर क्यूब के रिस्पेक्ट में, ठीक है। कितना प्रेशर रहता है यहाँ पर? 30 केजी प्रति सेंटीमीटर क्यूब के रिस्पेक्ट में क्या रहता है, क्यूबिक सेंटीमीटर में क्या रहता है, मेरा प्रेशर रहता है। और यह आपकी कॉस्ट थोड़ी बढ़ा देता है, और कॉस्ट बढ़ाने के कारण यहाँ स्वाभाविक सी बात है बीच में मेरा क्या है साहब, ये आपका बुशिंग है, और इस बुशिंग के बाद यहाँ अलग अलग रेजिस्टेंस यूनिट हमने लगा दिया है। और फिर सब यूनिट के साथ में देखिए सप्लाई का कनेक्शन करंट का हमने दिया है, और इस तार के माध्यम से मेरी धारा क्या होती है, प्रवाहित हो रही है। ये मेरा ऑपरेटिंग रॉड है, जिस रॉड का संपर्क बनाने से सप्लाई आपकी जाने लग जाती है। क्या होती है? सप्लाई आपकी जाने लग जाती है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, ठीक है। राइट आंसर जो है आपका क्या होगा, एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर। सबसे कम आर्क, आर्क का मतलब आपका चिंगारी है, आर्क का मतलब क्या है साथियों, चिंगारी है, यह हमेशा याद रखिएगा। आर्क मतलब क्या है, चिंगारी है। वैज्ञानिकों ध्यान रखना, दो तरह का वोल्टेज रेगुलेशन होता है जितने विद्वान हमारे साथ जुड़े हैं साथियों। एक होता है अप रेगुलेशन, एक क्या होता है, अप रेगुलेशन। अप रेगुलेशन का मतलब होता है परसेंटेज we are बराबर आप लिखेंगे no load voltage minus full load voltage बटा full load voltage. Up regulation का मतलब है रेगुलेशन का मान क्या होना, अधिक होना, जो कि अच्छा नहीं माना जाता है। दूसरा होता है डाउन रेगुलेशन। डाउन रेगुलेशन का मान होता है साथियों कितना होता है, V no load minus V full load, अब बटा होता है भी नो लोड गुना हंड्रेड। यहाँ वोल्टेज रेगुलेशन के मान में क्या होती है, कमी आती है, और हम लोग हमेशा चाहते हैं जितना कम से कम हो वही होना चाहिए, ठीक है। इसीलिए विद्यार्थियों ध्यान रखना, हमारे ट्रांसफार्मर के केस में इफिशियंसी कितनी होती है, संतानवे से लेकर के निन्यानवे परसेंट के बीच होती हैं। तो हमारा जो स्टैटिक मशीन है ट्रांसफार्मर, जो हमारा अस्थिर मशीन है ट्रांसफार्मर, उसमें हम लोग नो लोड माइनस फुल बटा नो लेने का प्रयास करते हैं। और जो मेरी रोटेटिंग मशीन है उन रोटेटिंग मशीनों में हम नो माइनस फुल बटा फुल लेने का प्रयास करते हैं। ये साहब मामला यहां पर रहता है। चलिए, तो कंसेप्ट क्लियर हो गया। आइए, मैं बार बार कह रहा हूं, सभी बच्चे ध्यान रख लेंगे, फीटर, डीजल, उसके बाद turner, welder, electronic mechanic, wireman, कोई भी ब्रांच से आपका, किसी भी ट्रेड से आपका आईटीआई है, आप नहीं भर सकते। सिर्फ जिसका इलेक्ट्रीशियन से आईटीआई है वही इस फॉर्म को भर सकता है। सिर्फ इलेक्ट्रीशियन से जिसका आईटीआई है वही भर सकता है, बाकी कोई नहीं भर सकता है। आइए, लाइव उपकरणों के धातु की सभी केसिंग का पृथ्वी के इलेक्ट्रोड सिस्टम से कनेक्शन करना क्या कहलाता है? सपोज कर लीजिए ये मेरा क्या है, मोटर का क्या है साथियों, योक है, क्या है, बॉडी है, योक है। अब इस बाहरी मेटालिक बॉडी को, ये आपकी मेटालिक बॉडी है, कास्ट आयरन की या सिलिकॉन स्टील की है, तो हमारी मेटालिक बॉडी को हमने क्या किया है, अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर के माध्यम से, यहाँ आपका अर्थ का रड है, मान लीजिए हमने जोड़ दिया है, ठीक है, क्या किया हमने, जोड़ दिया है। अब जब इसके साथ हमने यहाँ जोड़ दिया है साथियों, ऐसी परिस्थिति में क्या होता है कि आपका सिस्टम के कनेक्शन को, तो इलेक्ट्रोड के साथ इसका जो कनेक्शन किया है इसे हम बॉन्डिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, बॉन्डिंग कहते हैं। ऐसा करने से मेरी जो लीकेज करंट है वह सारी की सारी क्या चली जाती हैं, पृथ्वी में चली जाती हैं। इसका रेजिस्टेंस साहब जीरो के आसपास या न्यूनतम हो जाता है। क्या होता है, जीरो के आसपास या न्यूनतम हो जाता है, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। और फिर हम सेफ हो जाते हैं। बाकी सर्किट तो आप जानते हैं, इलेक्ट्रिकल सर्किट क्या होती है, any closed energised network is considered as electric circuit. यानी अगर आपने वोल्टेज का सप्लाई दिया, यहां करंट पास कर रही है, रजिस्टर R1 R2 है और इस पूरे परिपथ में धारा का प्रवाह बिना किसी रुकावट के हो रहा है, तो स्वाभाविक रूप से इसे क्या कहेंगे, सर्किट कहेंगे साथियों। अब रही बात आपकी सेल, तो आप जानते हैं सेल आपकी क्या करती हैं, केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट करती हैं किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। सेल क्या करती हैं, केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने का काम करती हैं। फिर आपकी बात रही ओवरलैप। ओवरलैप का मतलब एक के ऊपर दूसरा, क्या होता है इसका मतलब, एक के ऊपर दूसरा, मतलब एक वाइंडिंग हमने किया उसके ऊपर दूसरा वाइंडिंग कर दिया, ये चीजें आपकी क्या कहलाएंगी, <coughs> ओवरलैप कहलाएंगी, ठीक है। आइए <coughs> अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय मानक आईईसी 606011 के अनुसार अर्थ लीकेज करंट का अधिकतम सीमा क्या होता है? बड़ा अच्छा प्रश्न है साथियों। हम लोग खास करके आईईसी 606 यह जो रूल आया था ये मेडिकल सेक्टर के लिए आया था। किसके लिए आया था? मेडिकल सेक्टर के लिए आया था। और मेडिकल सेक्टर कहने का मतलब है जितने आपके बायोमेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं उन सभी बायोमेडिकल इंस्ट्रूमेंट जो इलेक्ट्रिकल सप्लाई पे है ना, जो इलेक्ट्रिकल सप्लाई को रिसीव करके अपना संचालन करते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी देने के बाद वह क्या होता है, ऑपरेट करता है। साथियों ध्यान रखिएगा, उन्हीं में उनके लिए हम इसका क्या करते थे इस्तेमाल, जहां हमारी करंट क्या होनी चाहिए, लीकेज क्या हो वहां पर कम हो। लीकेज ज्यादा होगा तो पता चलेगा इधर पेशेंट को इलाज करने के लिए लगाया और पेशेंट दुनिया से निकल गया। तो इसने कहा था आईईसी 60601 के पारा नंबर वन में बताया गया कि लीकेज करंट की सीमा कितनी होगी, वन मिली एम्पियर तक हो सकती है। वन मिली एम्पियर से साहब अगर ज्यादा है तो आपको सुधार करना होगा, सिस्टम में बदलाव लाना पड़ेगा, तभी जाकर के आप कर पाते हैं। चलिए, बिल्कुल लड़कियों के लिए हॉस्टल यहां उपलब्ध है और आसानी से आपको हॉस्टल की सुविधा मिल जाएंगी, इसमें कोई शक नहीं। जितने भी बच्चे पढ़ना चाहते हैं, दो से तीन महीने की तैयारी में अपना भाग्य बदलना चाहते हैं, इस 2000 इलेक्ट्रीशियन के सीट में एक सीट अपना पक्का करना चाहते हैं, तो आप हमारे ऑफलाइन क्लासेस से अगर जुड़ना चाहते हैं तो बाजार समिति मेन गेट पर platform by navin kumar singh संस्थान से जुड़ करके आप अपनी तैयारी करिए और सफल हो जाइए। और रही बात रूम वगैरह की, तो वो सारी चीजें यहाँ पर उपलब्ध आपको करवा दी जाएगी। लड़कियों के लिए विशेष रूप से गर्ल्स हॉस्टल जो है वहाँ आपको अमेंडमेंट कर दिया जाएगा और आप जाकर देख सकते हैं, फिर ठीक होगा। लड़कों के लिए भी रूम की व्यवस्था है और हॉस्टल का भी अरेंजमेंट रहता है, बाकी आप अपने स्तर से भी कर सकते हैं। तो जब आप हमारे इंक्वायरी से कम्युनिकेट करेंगे तो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी, ठीक है। आइए, वन बाय फाइव थाउजेंड जो है वो इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल के हिसाब से है, समझ गए। अब पचास बटा नंबर ऑफ आपके कनेक्शंस के आधार पर भी होता है, तो लेकिन आईईसी 60601 के हिसाब से आपका वन मिली एम्पियर, ठीक है। आइए, निम्नलिखित दैनिक उपयोग के लिए उपकरणों में किसे भूसंपर्कन की जरूरत नहीं होती है, यानी किस इंस्ट्रूमेंट को अर्थिंग देने की जरूरत नहीं है। साथियों अर्थिंग नहीं देना पड़ेगा ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिक वाटर हीटर की बॉडी। तो साहब वाटर हीटर की बॉडी है तो स्वाभाविक सी बात है ना, आपका क्या है, ध्यान रखिएगा, इसमें भी तो कहीं न कहीं मेटल है ना। जो भी उपकरण जिसका बॉडी कहीं न कहीं मेटल से जुड़ा हुआ है उसको डेफिनेटली अर्थिंग देना पड़ता है। गीजर को भी अर्थिंग देना पड़ता है, रेफ्रिजरेटर को भी देना पड़ता है। लेकिन प्लास्टिक बॉडी वाला जो फैन रेगुलेटर है जिसका बॉडी ही प्लास्टिक का है, प्लास्टिक खुद में क्या है साथियों, इलेक्ट्रिकल एक बेहतर इंसुलेटर है, तो वैसी परिस्थिति में इसे हमें बिल्कुल देने की जरूरत नहीं पड़ती है। मेरा राइट आंसर है बी। हम अर्थिंग सिर्फ उसी को देते हैं जहां मेटालिक स्ट्रक्चर जुड़ा रहता है, जहां कहीं न कहीं धात्विक बॉडी में धारा के आने की संभावना बनी रहती है, इसमें कोई शक नहीं है। बिल्कुल सुनील कुमार यादव जी, एक सीट तो पक्का होना ही है, और एक सीट ही नहीं, मेरा तो सपना है 2000 में 1500 अपना है, समझ गए कि नहीं? इसलिए चिंता नहीं कीजिए, बाकी 500 पूरे देश भर के लिए छोड़ देते हैं। क्या सहमत हैं कि नहीं आप लोग? 2000 में 1500 अपना है, कितने लोग सहमत हैं? Electrician trade computer Hindi English GK GS का प्रैक्टिस सेट साथ साथ आएगा, अलग अलग बुक नहीं आएगा, प्रैक्टिस सेट आएगा, उस प्रैक्टिस सेट के साथ आप जुड़िएगा और वो आपके बीच जल्दी आ जाएगा। और एक टेक्निकल बुक आएगा स्पेशल बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के लिए, ठीक है। चलिए, बहुत सारे छात्रों ने जवाब दिया है, बिल्कुल बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा, जरूर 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 साथियों। कह रहा भू इलेक्ट्रोड का भू प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए 20 वोल्ट परीक्षण वोल्टेज का इस्तेमाल किया गया है, और जितने भी स्पाइक्स हैं, यानी नीचे जो आप रड जैसा गार रहे हैं अर्थ टेस्ट करने के लिए, वो सारे रड में अलग अलग दूरी पर चार जो टेस्ट आपने किया है, हर एक में करंट किसी में 3.8, किसी में करंट आपकी कितनी मिली है 1.9, किसी में 2.6, किसी में 3.1 मिला है। तब आपको कह रहा है प्रतिरोध के परिकलित का मान बताइए, यानी जो फाइनली हमारा टोटल कैलकुलेटेड वैल्यू जो रेजिस्टेंस का होगा वो कितना मिलेगा, ठीक है। अच्छा शिवनारायण जी आप कह रहे हैं 2000 सीट सिर्फ हमें मिले, बहुत अच्छी बात है। <laughs> आइए साहब आइए, अपना है लेकिन फ्री काम होने का सपना है। फ्री काम क्यों होगा भाई साहब, फ्री क्यों काम होगा? आपकी नौकरी लगेगी तो क्या आप सैलरी लिए बिना जॉब करेंगे क्या, ये बताइए। कितने ऐसे छात्र हैं जिन्हें सर्विस लग जाएगी, बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में पोस्टिंग हो जाएगी और वो कहेंगे कि सरकार मैं जीवन भर बिना किसी वेतन के काम करूंगा, मेरा वेतन मत मुझे दीजिए लेकिन मैं काम करूंगा। कितने ऐसे बच्चे हैं जरा मुझे बताइए। कोई ऐसा नहीं है जो तैयार होगा। <laughs> है ना।
चलिए तो साथियों बुद्धा बैच जो है सभी बैच में ट्रेड कॉमन चलेगा और सभी में ट्रेड मैं ही पढ़ाऊंगा और सभी चैप्टर के जितने महत्वपूर्ण क्वेश्चन प्रीवियस क्वेश्चन है सब न्यूमेरिकल भी करवाए जाएंगे। बाकी एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए आप क्या करिएगा साथियों, तो ब्रह्मास्त्र बैच से जुड़ जाइएगा। चर मानों का क्या होता है, औसत होता है। मेरा फाइनल जो रेजिस्टेंस होता है वो टोटल का क्या होता है, एवरेज। तो टोटल का एवरेज 3.8, 1.9, 2.6, 3.1 सबको जोड़ दीजिए और नीचे क्या करिए, 4 से भाग दे दीजिए। स्वाभाविक सी बात है, आप जानते हैं ना मेरा आर बराबर क्या होगा, V बाय आई हो जाएगा। अब आई आप करिएगा तो क्या करिएगा, जो वेरिएबल क्वांटिटी है आपका 3.8 प्लस 1.9 प्लस 2.6 प्लस 3.1, अब बटा नीचे क्या कर दीजिए 4, ऐसा करके आप एवरेज निकाल लीजिएगा। सामान्य बात यही है। और फिर उस एवरेज को इस जगह पे आई के जगह पे रखेंगे, देन हमको क्या हो जाएगा, टोटल रेजिस्टेंस का मान निकल जाएगा। यानी राइट आंसर है चर मानों का औसत। चर मान मतलब वेरिएबल वैल्यू, जो मान बदल रहा है उसके बारे में। ठीक है, आइए आइए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न, 100 खांच वाली और प्रति खांचा 10 चालक युक्त 10 ध्रुव तरंग लेपित जनरेटर को जब 1200 आरपीएम पे चलाया जाता है तो विद्युत वाहक बल कितना होगा। फ्लक्स देख लीजिए क्या है, फ्लक्स आपको 0.01 वेबर दे दिया गया है। उसके बाद देखते जाइए क्या क्या जानकारी आपको दी जा रही है साथियों। अब यहां से हम लोग न्यूमेरिकल की दुनिया में चल रहे हैं, एक एक करके आप लोग समझिएगा, ठीक है, एक एक करके समझिएगा। Total number of conductor Z की बात कर रहा है तो 100 खांचा है और एक खांचे में 10 चालक है, तो टोटल कितना हो गया, 1000 कंडक्टर हो गया। पोल मेरे पास कितना है साथियों, 10 पोल है, ठीक है। और मेरा स्पीड कितना दे दिया है, 1200 आरपीएम दे दिया है। लैप वाइंडिंग है तो आपका ए बराबर क्या हो जाएगा, आपका 2 के ही बराबर होगा। लैप में तो ए हमेशा 2 के बराबर होता है, भरे पोल कितना भी क्यों ना रहे। इतनी जानकारी जब आपको मिल गई तो आप जानते हैं ना मेरा ईएमएफ क्या होता है, पी फाई एन जेड बटा सिक्सटी ए होता है। रखिए ना मान को, पी का मान कितना है मेरे पास, 10 है। पी का मान क्या है, 10 है। फाई मेरा क्या है, 0.01 है। स्पीड मेरी कितनी है, 1200 है। उसके बाद मेरा कंडक्टर कितना है साहब, 1000 है। आप सारे मान को ऊपर रख दीजिए, नीचे 60 और ए आपका कितना है, 2 है। आफ्टर दैट जब इसको आप सॉल्व करते हैं तो how much will be the magnitude dear friend, फटाफट आंसर दीजिए साथियों, क्या होगा, how much should be the right answer. सारे बच्चे बताइए जल्दी से, कैलकुलेट करके मुझे जवाब दीजिए।
सभी विद्यार्थी कैलकुलेट करके मुझे जवाब दीजिए क्या होगा। बिल्कुल साथियों, राइट आंसर इज 1000 वोल्ट। यही आपकी इंड्यूस ईएमएफ होगी, ऑप्शन नंबर बी। देखा, न्यूमेरिकल को देख करके कभी हताश निराश मत होइए, हौसला मत छोड़िए साथियों। न्यूमेरिकल कठिन नहीं होता है। दी गई डाटा का मान अगर हमने ज्ञात कर लिया तो उस डाटा के आधार पर क्या चीज निकालना है वो मैंने मालूम कर लिया, फिर सबका आपस में क्या संबंध है उसे देख लेंगे और वैल्यू पुट करेंगे, आंसर मिल जाएगा। चलिए <coughs> आगे बढ़ते हैं साथियों। अगला है एक शंट जनरेटर। चलिए शंट जनरेटर का तस्वीर आपके सामने बना देते हैं। शंट जनरेटर में यहाँ मेरा क्या होगा, एक रजिस्टर होगा शंट, ये आर एस एच है, ठीक है। इधर आपकी क्या है, लोड वोल्टेज है, ठीक है। यहाँ armature resistance R A R S H, इधर आपकी आई ए, यहाँ आपका ई ए, इधर आपकी करंट आई एस एच, ठीक है। अब देखते हैं ये क्या क्या दिया है क्वेश्चन में। क्वेश्चन में बताया है कि वोल्टेज मेरे पास कितना है साहब, विभवांतर <coughs> टोटल मेरे पास कितना है, 250 वोल्ट, 250 वोल्ट का वोल्टेज है। टर्मिनल पर आपका वोल्टेज कितना मिल रहा है, 195 एम्पियर करंट मिल रही है। लोड की करंट आईएल जो यहां से जाएगी वो कितना दे दिया है, एक सौ पंचानवे एम्पियर दे दिया है। आर्मेचर प्रतिरोध आर ए का मान है 0.02 ओम और शंट प्रतिरोध आर एस एच का मान है 50 ओम। अब आपसे कह रहा है जनरेटेड विद्युत वाहक बल का मान बताइए। क्या है, जनरेटेड विद्युत वाहक बल का मान बताइए। कैसे निकालेंगे विद्यार्थियों, प्रश्न तो बड़ा कठिन आपके बीच आ गया है जी। चलिए इसको निकालने के लिए सबसे पहले हमें आईए निकालना पड़ेगा। आर्मेचर करंट आप देख रहे हैं दो भागों में बट रही है, इधर लाइन की करंट, इधर शंट की करंट, यानी I L plus I S H हो जाएगा, स्वाभाविक सी बात है। अब इसका मान हम कैसे निकालेंगे, I S H तो हमें मालूम नहीं है। I S H निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, V बाय आर एस एच करना होगा। Supply volt total terminal voltage 250 है, शंट का रेजिस्टेंस मेरा 50 है, सिंप्लीफाई किया 5 एम्पियर आया। अब I L plus I S H करिए, I L एक सौ पंचानवे, फिर आपका I S H 5, total आपका कितना आ गया, 200 एम्पियर आ गया। तो आपकी आर्मेचर की करंट कितनी मिल गई, 200 एम्पियर मिल गई। अब जब 200 एम्पियर ये मिल गई तो बड़ी आसानी से करिए ना भाई साहब कैलकुलेट, आपका जनरेटेड वोल्टेज ईजी या ईए क्या होता है, स्वाभाविक रूप से होता है V प्लस आई ए और क्या हो जाएगा आर ए।
V plus I A R A, तो V मेरे पास 250 है, प्लस आई ए आपका कितना 200, आर ए कितना 0.02, तो क्या हो गया वैज्ञानिकों, वैल्यू हो गई 250 प्लस 4 यानी 254 वोल्ट आपका आंसर आ गया। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है, देख लीजिएगा और जरूर आप लोग बना लीजिएगा। सर आपकी कृपा से आईटीआई नहीं बल्कि लगता है बीटेक वाले स्टूडेंट से भी फाइट कर सकता हूं, इतना कुछ आपने पढ़ा दिया है। चलिए रजनीश जी, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो मुझे भी खुशी होती है अगर आप मेरे वजह से कुछ सीख पा रहे हैं तो, लेकिन ये सारी खुशी तब और मजबूत हो जाएगी जब आप सिलेक्शन लेकर के आएंगे रजनीश बाबू। तो मेरा आशीर्वाद आप सभी के साथ है, आप सेलेक्ट होकर आइए, फिर ये खुशी चरम खुशी में बदल जाएगी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। आगे बढ़ने से पहले बता दूं, बिजली बैच हमारी सिर्फ जो छात्र चाहते हैं कि हम स्टार्टिंग से, स्टार्टिंग का मतलब क्या है, बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के 18 चैप्टर के की स्टडी। तो बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के 18 चैप्टर की स्टडी हम बिना किसी रिकॉर्डेड पीछे के बैच के शुरू से ही पढ़ें तो वो आपको 11 मार्च से स्टार्टिंग से हो रहा है। मेरा पहला चैप्टर जो कल स्टार्ट होगा वो इलेक्ट्रिक ड्राइव होगा साथियों। तो ड्राइव से हम आरंभ करेंगे और इवनिंग में फिर क्लासेस 2 घंटे की चलेगी जिसमें हम लोग पढ़ाएंगे आपको इलेक्ट्रिकल वायरिंग, ठीक है। तो ये जो चैप्टर्स आपकी हैं वो यहाँ पर चलेंगी। बिजली बैच मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए में platform by navin kumar singh app से आप ले सकते हैं। एवरीडे 3 आवर की क्लासेस इस बैच में होनी है, ठीक है। ये माइंड में सेट करके रखिएगा। बुक बिल्कुल चैप्टर वाइज रहेगा, हमारा सारा बुक चैप्टर वाइज रहेगा, इसमें कोई शक नहीं है। पढ़ाई भी चैप्टर वाइज रहेगी, पढ़ाई भी होगी तो पहले थ्योरी बताया जाएगा, थ्योरी से रिलेटेड क्वेश्चन बताए जाएंगे, आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस कराया जाएगा, फिर टेस्ट भी आप देंगे। यही मॉड्यूल रहता है साथियों। चलिए आइए साहब, एक जनरेटर को मोटर द्वारा चलाया जा रहा है, 300 वोल्ट और 18.65 एम्पियर लेता है, दक्षता 75% हो तो मोटर की अश्व शक्ति क्या होगी? अच्छा प्रश्न है। आप सब जानते हैं पावर बराबर क्या होता है, वोल्टेज इनटू करंट, इसमें कोई शक तो नहीं। अब आइए आपको क्या क्या दिया है, हमारी वोल्टेज दे दी गई है साहब 300 वोल्ट, उसके बाद करंट कितना कह रहा है, ये करंट का मान दिया है 18.65, 18.65 एम्पियर। उसके बाद कह रहा है साहब इसकी इफिशियंसी 75% बता दी गई है। आपसे पूछ रहा मोटर की इफिशियंसी कितनी होगी एचपी में। वैज्ञानिकों आप जानते हैं हमारी इफिशियंसी क्या होती है, इफिशियंसी होती है आउटपुट पावर अब बटा आपकी होती है इनपुट पावर। क्या होती है, आउटपुट बटा इनपुट पावर होती है, इसमें कोई शक तो नहीं। अब आपके पास देखिए, हमारे पास इनपुट पावर है क्या? बिल्कुल है, निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे साथियों?
आइए जरा निकाल लेते हैं। पी मेरा V इंटू आई होगा, हम 300 गुना करते हैं 18.65, जब इसको आप सिंप्लीफाई करिएगा तो आपका वैल्यू आएगा fifty, five thousand five hundred ninety five, पाँच हज़ार नौ सौ पंचानवे, इतना मेरा वाट आता है। तो ये तो मेरा इनपुट हो गया, एफिशिएंसी मेरी 0.75 के आसपास आती है, ठीक है, 75% है, तो बस आप सिंप्लीफाई कर लीजिए, आराम से आपका मैग्नीट्यूड मिल जाएगा। तो यहाँ से आप आउटपुट पावर का मान क्या लिखिएगा, आउटपुट पावर लिखेंगे आप एफिशिएंसी इनटू इनपुट पावर। अब विद्यार्थियों यहाँ एफिशिएंसी 0.75 हो गया, इनपुट पावर आपका कितना है 5595 है। जब इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो जल्दी बताइए क्या हो जाएगा, ये 4195.25 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 4195.25 वाट हो जाएगा। ये आउटपुट का पावर आपको मिला। अब ये तो वाट में है, इसको कैसे बदलना है, वाट में है इसको बदलना है साथियों हमें एचपी में, किसमें बदलना है, हॉर्स पावर में बदलना है। 746 से भाग दे दीजिए, क्या हो जाएगा, 746 से भाग दे दीजिए, तो इन एचपी मेरा क्या हो जाएगा, power in HP, power in HP विद्यार्थियों, यानी एचपी में शक्ति, एचपी में शक्ति आप क्या लिखेंगे, यहां लिख देंगे स्पष्ट रूप से साहब 4195.925 बाय 746 मेरा मान हो जाता है अप्रॉक्सीमेट साथियों 7.5 के आसपास ही आएगा, है ना, पैंतीस सिक्स पॉइंट कुछ, लगभग आपका 7.5 एचपी के आसपास ही वैल्यू आ जाता है, ठीक है, लगभग कितना आ जाता है, 7.5 के आसपास आ जाता है। चलिए ऑप्शन नंबर डी को हम सही मानेंगे, थोड़ा कम रहता है लेकिन अप्रॉक्सीमेट वही लेंगे। बिजली बैच में सिर्फ इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी पूरा पढ़ाएंगे 18 चैप्टर। विद्यार्थी जी आप लोग क्यों समझ नहीं पाते हैं, यहाँ लिखा हुआ है, स्पष्ट लिखा हुआ है, BSPHCL electrician technician grade 3 399 बिजली बैच, स्पेशल ट्रेड टारगेट है, सिर्फ ट्रेड का 50 मार्क्स का ट्रेड, इसका 18 चैप्टर इसमें पूरा पढ़ाएंगे। सब विषय पढ़ना है तो आपको क्या लेना पड़ेगा, विद्युत बैच लेना पड़ेगा। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है 5 एम्पेयर की लाइन धारा लेते समय डीसी मोटर 10 न्यूटन मीटर का बलाघूर्ण उत्पन्न करती है। क्या करती है, 10 न्यूटन मीटर का बलाघूर्ण उत्पन्न करती है। लाइन करंट को बढ़ाकर हमने 5 से 10 कर दिया तो रैखिक चुंबकीय क्षेत्र में आपका बलाघूर्ण का मान क्या होगा। आप सब एक छोटी सी बात जानते हैं, डीसी मोटर में क्या होता है विद्यार्थियों, खास करके वो भी सीरीज रहे तो, तो डीसी सीरीज मोटर में जानते हैं क्या होता है। डीसी सीरीज मोटर में मेरी टॉर्क समानुपाती करंट के स्क्वायर के होती है। क्या होती है, करंट के स्क्वायर के होती है। तो आप क्या लिखिएगा, T two by T one बराबर I two by I one का स्क्वायर होता है। ये रिलेशन होता है साथियों। अब जब ये रिलेशन होता है तो मैं कर दूं, देखिए पहले आपका क्या है, ये टी टू बटा टी वन बराबर आई टू मेरा दस है, I one मेरा क्या है पाँच है, स्क्वायर करिए दस बटा पाँच क्या हो गया दो, यानी टी टू बटा टी वन बराबर आपका क्या हो गया दो का स्क्वायर यानी चार हो गया, है ना। क्या हो गया साथियों, चार हो गया। अब जरा सिंप्लीफाई करिए ना, कितना आसान हो जाएगा। आपके पास टी वन दिया है ना दस न्यूटन मीटर, तो लिखिए ना यहाँ से साहब टी टू बटा टी वन बराबर चार, आप लिखेंगे टी टू बटा दस बराबर चार, तो टी टू क्या हो जाएगा चार गुना दस बराबर चालीस न्यूटन मीटर। देखन में छोटन लगे आ घाव करे गंभीर, यानी दिखने में तो ये बड़ा है लेकिन है बहुत छोटा, यानी स्पष्ट है साथियों। अगर रिलेशन याद है, टॉर्क मेरी समानुपाती किसके होती हैं, आई स्क्वायर के। ध्यान दीजिएगा साथियों, मेरी टॉर्क किसके समानुपाती होती है, करंट के स्क्वायर के। पहला मेरा मान क्या दे दिया है, मेरा टॉर्क टी वन हमको 10 न्यूटन मीटर दे दिया है, मेरा टॉर्क टी टू हमको निकालना है। मेरे पास I one का मान दे दिया है पाँच एम्पियर, आई टू का मान दे दिया है दस एम्पियर, और रिलेशन हमको बता दिया है, क्या मालूम है, टी टू बटा टी वन बराबर आई टू बटा I one का स्क्वायर होता है। अब ये जब रिलेशन हमको मालूम है तो इस रिलेशन से आराम से हम वैल्यू रखेंगे। टी टू बटा टी वन बराबर आई टू दस है दस लिखे, I one पाँच है पाँच लिखे, दस बटा पाँच का स्क्वायर किए, सॉल्व करके कितना हो गया दो का स्क्वायर बराबर चार। टी वन का वैल्यू भी हमको मालूम है कितना दस, फाइनली क्या होगा टी टू बराबर दस गुना चार यानी चालीस हो जाएगा। एकदम आसान है साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट भी लीजिएगा, कॉपी पे लिख के भी बनाइएगा। आइए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कह रहा है डीसी सीरीज मोटर में 220 वोल्ट है, यानी वोल्टेज का मान कितना दे दिया 220 वोल्ट। उसके बाद साहब आपका आर्मेचर करंट आईए क्या कह रहा है, आईए जो है आपकी 40 एम्पियर है साथियों। स्पीड आपका कितना दे दिया इसने, 800 आरपीएम दे दिया है। हमारा फील्ड रजिस्टर और आर्मेचर रजिस्टर यानी आरए है 0.2 ओम और आपका आर एस एच हाँ फील्ड है ना, तो आर एस ई सीरीज का हमारा रजिस्टर आर एस ई है 0.1 ओम। ये आपका मान है। सीरीज रजिस्टर और आर्मेचर के रेजिस्टेंस का मान भी यहाँ पर दे दिया है आपको, ठीक है। अब आपसे पूछ रहा है टोटल टॉर्क का जो विकास हो रहा है वो कितना होगा। साथियों हम सब जानते हैं कि हमारी वोल्टेज जो यहाँ पर होंगी, मोटर है तो सप्लाई वोल्टेज, वह बैक ईएमएफ प्लस आपकी क्या होगी, I A into R A plus R S E हो जाएगी। कंफर्म। अब हमारे पास देखिए ईबी का मान है क्या, ईबी का मान है क्या हमारे पास? नहीं है, तो ईबी निकालना पड़ेगा। ईबी निकालने के लिए क्या करिएगा, V minus I A R A plus R S E करिएगा। V का मान 220 माइनस आई ए आपकी कितनी है 40 इंटू आप 0.2 प्लस 0.1 करिए। जब इसको आप सॉल्व करेंगे 220 माइनस 40 गुना 0.3 कितना हो जाता है साहब 12। आपका वैल्यू क्या आ जाता है 12। तो 420 220 में से जब 12 घट जाएगा तो कितना बचेगा, 208 वोल्ट आपका बच रहा है। कितना बच रहा है, 208 वोल्ट बच रहा है। हम्म? बिल्कुल 208 बच रहा है। अब 208 तो आपका वोल्टेज हो गया, यहाँ तो मेरा काम बन गया, लेकिन हमको चाहिए टॉर्क। टॉर्क का मान क्या होता है आप जानते हैं साथियों। विद्युत बैच में कॉमन कोड दिया क्या डालें सर? अरे साहब जी पहला देख लीजिए, क्वेश्चन देख लीजिए, आइए इस पर। अब हमारे पास टॉर्क निकालना है। टॉर्क बराबर विद्यार्थी जी क्या होता है, टॉर्क बराबर आपका वैल्यू होता है डेवलप्ड मैकेनिकल पावर बटा ओमेगा। हमारी डेवलप्ड मैकेनिकल पावर क्या है साथियों, हमारा जो डेवलप्ड मैकेनिकल पावर है वो E B I A, back E M F into I A, और ओमेगा का मान होता है टू पाई एन बटा साठ। चलिए सारे मान को रखिए, ई बी आपका 208 है, आई ए मेरा कितना है साथियों 40 है, बाय नीचे टू पाई इंटू एन का मान कितना है 800, अब बाय क्या करिए 60। सॉल्व करिए साथियों, जब आप इसको सॉल्व करते हैं how much will be the value, आप इसका मान कितना कैलकुलेट करेंगे 99.3, 99.3 न्यूटन मीटर मिलता है। यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा 99.3। विद्यार्थियों ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन तो थोड़ा सा तो अब नौकरी मजेदार लेना है तो थोड़ा मेहनत तो करना ही पड़ेगा विद्यार्थी जी। हार्ड नहीं है, अगर हमें फॉर्मूले पता हैं तो हार्ड नहीं है। सारा डाटा रखा, कैलकुलेट किया, ईबी निकाल लिया, ईबी जब निकल गया तो टॉर्क निकाल लिए पी बाय ओमेगा करके, ईबी आई ए बाय क्या होता है टू पाई एन बटा सिक्सटी होता है। मेरा राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए है साथियों, इसमें कोई शक नहीं है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अच्छा न्यूमेरिकल था इसीलिए आप लोग कह रहे थे कि बहुत टफ सेट था, है ना।
और समझ गए, प्रैक्टिस करिए, समय है आपके पास अभी दो महीना। साहब कह रहा है सामान्य वोल्टेज पर short circuit current full load current का कितना होता है? चार गुना। अब फुल लोड स्लिप पर स्लिप अगर तीन परसेंट है तो फुल लोड टॉर्क के one by four squirrel cage motor को स्टार्ट करने के लिए अपेक्षित ऑटो ट्रांसफार्मर में कितने प्रतिशत की टैपिंग करनी होगी? बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आइए जरा देख लेते हैं। हम सब जानते हैं कि आपका स्टार्टिंग टॉर्क बटा full load torque TF, starting torque बटा फुल लोड टॉर्क टीएफ क्या है? क्वेश्चन ने कह दिया है वन बाय फोर है। कितना है? वन बाय फोर है। अब आइए प्रश्न में यह भी दिया है शॉर्ट सर्किट करंट बटा फील्ड करंट, इसका मान कितना है साथियों? ये भी इसने कहा है चार गुना है, यानी शॉर्ट सर्किट करंट हमारे फील्ड करंट का कितना है? आपका चार गुना है, यानी फुल लोड करंट का कितना है? चार गुना है। तो जब ये फुल लोड करंट का चार गुना है साथियों, ये रिलेशन भी हमने लिख दिया। फिर हमें कह रहा है फुल लोड का स्लिप कितना है, तो देख लीजिए zero point zero three percent है। कितना है? Zero point zero three percent है आपका टॉर्क स्लिप साथियों, स्लिप। अब एक छोटा सा रिलेशन यहां ध्यान रखिएगा, स्टार्टिंग टॉर्क बटा फुल लोड टॉर्क बराबर होता है साथियों K square K square into I S C बटा I F का whole square into S F होता है। एस एफ आपका फुल लोड स्लिप है। सारा मान आपको दे दिया गया है, हमें के निकालना है। तो T S T by T F आपके पास मालूम है कितना, one by four, K square यहाँ रखिए, I S C by I F आपका क्या है चार, चार का स्क्वायर करिए इंटू जीरो पॉइंट जीरो थ्री। जब परसेंट में हमको तोड़ना था तो ये तीन प्रतिशत थी, इसी को तोड़ दिए तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री हो गया। अब यहाँ से विद्यार्थी जी हम के स्क्वायर का मान निकालते हैं, वन बाय फोर बराबर K square into four square into zero point zero three, तो आपका फोर फोर क्या हो जाएगा सिक्सटीन, और सिक्सटीन इंटू चार चौंसठ, यानी वन बाय चौंसठ गुना जीरो पॉइंट जीरो थ्री, यानी आपका वैल्यू आ जाएगा, आपका वैल्यू हो जाएगा वन बाय सिक्सटी फोर गुना जीरो पॉइंट जीरो थ्री। तो क्या हो गया वन बाय सिक्सटी फोर गुना जीरो पॉइंट जीरो थ्री। जब हम के का मान यहाँ से सिंप्लीफाई करते हैं तो अंडर रूट हो जाएगा वन बाय सिक्सटी फोर गुना जीरो पॉइंट जीरो थ्री। अगर आप परसेंटेज में लेके जाइएगा तो आफ्टर सॉल्विंग जब मल्टीप्लाई करके आप सॉल्व करिएगा तो लगभग आपका क्या आ जाएगा, बहत्तर परसेंट के आसपास आ जाएगा। उत्तर आपका बी हो जाएगा साथियों। जो डाटा मिलेगी हंड्रेड से गुना करिए, ठीक है, उसमें हम लोगों को करना है। देखिए कैलकुलेशन तो न्यूमेरिकल में करना पड़ेगा, यहाँ रीजनिंग की तरह ट्रिक आप सोचिएगा तो नहीं होगा, समझ गए साहब। रीजनिंग के जैसा अगर लॉजिक और ट्रिक का यूज करिएगा तो न्यूमेरिकल है और टेक्निकल प्रश्न है, यहाँ लॉजिक काम नहीं करेगा, यहाँ फॉर्मूले और अप्रोच के साथ आपको काम करना होगा। आइए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट, आप कुछ भार के साथ प्रदर्शन के लिए 240 वोल्ट 50 हर्ट्ज 5 एम्पियर 750 रिवोल्यूशन प्रति किलोवाट आवर के ऊर्जा मीटर का टेस्ट कर रहे हैं। जब डिस्क 10 मिनट में 100 चक्कर लगाता है, कितनी ऊर्जा की सप्लाई हो रही है? देखिए, चूंकि आपको कह रहा है 750 रिवॉल्यूशन प्रति किलोवाट आवर मिल रहा है, यानी स्पष्ट है 750 चक्कर लगाने पर कितना एनर्जी हो रहा है, एक किलोवाट आवर हो रहा है। 750 चक्कर लगाते हैं तो कितना हो रहा है, एक किलोवाट आवर आपकी एनर्जी हो रही है। तो इसी से हम क्या करेंगे, एक चक्कर में हमारा क्या हो जाएगा, वन बाय सात सौ पचास के डब्ल्यू एच हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वन बाय सात सौ पचास के डब्ल्यू एच हो जाएगा। अब इसी को सिंप्लीफाई करिए तो 100 चक्कर में कितना, क्वेश्चन यही कह रहा है ना, 10 मिनट में 100 चक्कर, तो 100 चक्कर में कितना, तो आइए साहब 100 चक्कर में, 100 चक्कर में कितना हो जाएगा, फटाफट बताइए। एक सौ बटा सात सौ पचास नहीं हो जाएगा जी, गुना करेंगे ना 100 से तो 100 बटा सात सौ पचास हो जाएगा। 100 बटा सात सौ पचास करिए, how much will be the value, कितना मान आपको मिल रहा है, 100 बटा सात सौ पचास करिए, zero point one three three, कितना, zero point one three three kilowatt hour. तो मेरा उत्तर हो जाएगा डी नंबर। देखिए कहीं कुछ विशेष था, 750 चक्कर में एक किलोवाट, एक में एक बटा सात सौ पचास, सौ में कितना, सौ बटा सात सौ पचास, zero point one three three, zero point one three three. चलिए राइट आंसर हो गया zero point one three three, option number D. चलिए अगला प्रश्न, अगला क्वेश्चन है छह लोड इंडक्शन मोटर के यहाँ पोल होना चाहिए। सिक्स पोल इंडक्शन मोटर के स्टेटर की आपूर्ति की आवृत्ति 50 हर्ट्ज है, रोटर की आवृत्ति 2 हर्ट्ज है। वाह, पोल आपको दे दिया है 6, उसके बाद आपका फ्रीक्वेंसी जो सप्लाई फ्रीक्वेंसी है 50 हर्ट्ज दे दिया है, आपका रोटर फ्रीक्वेंसी एफ आर दो हर्ट्ज दे दिया है। आपसे कह रहा परसेंटेज स्लिप बराबर व्हाट. विद्यार्थी आप जानते हैं ना रोटर फ्रीक्वेंसी एफ आर क्या होता है, एस इंटू एफ होता है। एस आपका स्लिप और गुना एफ आपकी सप्लाई फ्रीक्वेंसी, क्या है, सप्लाई फ्रीक्वेंसी। तो स्लिप आपके पास दिया गया है, नहीं दिया गया है, नहीं दिया गया है, तो हम यहाँ से स्लिप निकाल लेते हैं। स्लिप बराबर लिख देंगे एफ आर बटा एफ, एफ आर का मान है दो, एफ है मेरा पचास, दो बटा पचास करिए वन बाय ट्वेंटी फाइव हो गया। बताइए साहब कितना होगा, जीरो पॉइंट आपका जीरो फोर गुना हंड्रेड कर दीजिए, चार प्रतिशत आपकी स्लिप आ जाएगी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए विद्यार्थी अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
अगला कह रहा है 20 किलोवाट चार पोल 400 वोल्ट 60 हर्ट्ज तीन फेज 1728 आरपीएम की इंडक्शन मोटर 400 वोल्ट 50 हर्ट्ज की सप्लाई से चलाया जा रहा है तो क्या होगा। देखिए कुछ विशेष बात यहाँ नहीं है। सबसे पहले आपका पोल कह दिया इसने चार, उसके बाद इसने आपको डाटा क्या दिया है साथियों, इसने कहा है कि हमारी फ्रीक्वेंसी भी कितनी है, 50 हर्ट्ज है। अब विद्यार्थियों ध्यान रखिएगा, हमारी सिंक्रोनस स्पीड एनएस क्या हो जाएगी, 120 एफ बाई पी करिए तो 120 गुना 50 बटा चार करिए, आपका 1500 आरपीएम हो गया। क्या हो गया, 1500 आरपीएम। अब विद्यार्थी जी इंडक्शन मोटर के रोटर का स्पीड कितना है, एनआर का मान तो 1728 आरपीएम दे दिया है, सिंक्रोनस स्पीड हो रहा है 1500 और रोटर का स्पीड क्या हो रहा है 1728। स्पष्ट है, ये मेरा पहला केस है। दूसरा परिस्थिति में चेक करिए साहब, ठीक है, दूसरा परिस्थिति में देखिए क्या है परिस्थिति, जब पोल चार हो, फ्रीक्वेंसी आपका 50 हो तो क्या होगा। अब दूसरे नंबर पर हम देख लेते हैं, अगला क्या कह रहा है 60 हर्ट्ज। अब अगला देख लीजिए, पी मेरा चार है, एफ मेरा 50 है, और साहब आपके पास एनएस निकालना है, आ, फ्रीक्वेंसी 60 हो गया तो 120 एफ बाई पी करिएगा तो 120 गुना 50 बटा क्या हो जाएगा, पोल आपका चार, ये आपकी 1800 आरपीएम हो जाती हैं, 1800 आरपीएम हो जाती हैं। और ये जो 1800 आरपीएम है और बाकी आपका क्या हो रहा है 1728 आरपीएम। तो मेरे पहले केस में, पहले केस में एनएस है 1800 और रोटर है 1728। दूसरे केस में, दूसरे केस में केस टू में मेरा एनएस है साहब 1500 और ये आपका रोटर हो रहा है 1728। तो कह रहा है आपको 400 वोल्ट 50 हर्ट्ज पे जब आप यूज करिएगा तो फ्रीक्वेंसी हम घटाएंगे तो मेरा स्पीड भी क्या होगा, घटेगा, यानी मेरी मोटर 1728 से कम यानी 1500 पर ही चल पाएगी। राइट आंसर क्या है, डी नंबर। यहां बस कह रहा था कि किसमें कम स्पीड पर चलेगा, किसमें ज्यादा स्पीड पर चलेगा, तो 1728 से भी क्या होगा, कम पर चलेगा। देख रहे हैं ना, फ्रीक्वेंसी घटा तो मेरा क्या घट जाएगा। आप सब जानते हैं सिंक्रोनस स्पीड समानुपाती फ्रीक्वेंसी के होती हैं, फ्रीक्वेंसी घटेगा मेरी स्पीड भी क्या होगी, घटेगी। चलिए विद्यार्थी, वेरिएबल रिलक्टेंस मोटर में प्रत्येक चार पोल के साथ कितने दांत हैं, जितने चा-, प्रत्येक चार पोल पे 10 दांत हैं। कितने दांत हैं प्रत्येक चार पोल पे, 10 दांत हैं। अब आइए जरा देख लेते हैं, प्रत्येक चार पोल पे 10 दांत हैं तो रोटर में 80 दांत है, तो टोटल क्या होगा, स्टेप एंगल निकालना है। स्टेप एंगल का फॉर्मूला मालूम है, N S minus N R बटा N S into N R होता है, और गुना विद्यार्थी 360। ये फॉर्मूला एकदम रट लीजिए विद्यार्थी, क्वेश्चन एक रहेगा ही रहेगा।
चलिए सिंप्लीफाई करते हैं, आपका क्या हो जाएगा, हमारा जो नंबर ऑफ पोल है वो यहाँ कितना दे रहा है, एन एस, चार पोल है, एक पोल में स्टेटर का टीथ चार गुना दस, रोटर का टीथ कितना है अस्सी, अब बटा आपका क्या हो गया चालीस गुना अस्सी और गुना तीन सौ साठ। सिंप्लीफाई करिए फटाफट, बताइए क्या हो जाएगा। अस्सी में से चालीस घट गया चालीस, चालीस गुना तीन सौ साठ अब बटा आपका चालीस गुना अस्सी। सॉल्व करिए विद्यार्थी, बताइए आंसर। आठ चौका बत्तीस सौ कितना होगा, चार दशमलव पाँच आ जाएगा। कितना आएगा, फोर पॉइंट फाइव डिग्री। तो प्रत्येक स्टेप एंगल आपका चार दशमलव पाँच डिग्री होगा। बस फॉर्मूला याद रखिए, आंसर खटाखट निकाल लीजिए। बिल्कुल विद्यार्थी जी सही जवाब दिया है आप लोगों ने। अगले प्रश्न की ओर चलिए। लक्ष्य बैच हमारा है साथियों, ये बैच वैसे छात्रों के लिए है जो पुराने ऐप से जुड़े थे, जिन्होंने पहले से पढ़ाई कर रखी है, उनको अब लास्ट टाइम में रिवीजन चाहिए ताकि वो थ्योरी का रिवीजन फटाफट करें, प्रश्नों को देखें और अपने प्रैक्टिस में टेस्ट देके लगे रहें। ऐसे छात्रों के लिए जो चाहते हैं कि मुझे कंप्लीटेड बैच, रिकॉर्डेड बैच लेना है जिससे हम कम समय में अपना रिवीजन तेजी से कर सकें, तो रिवीजन करने के लिए आप यह बैच ले सकते हैं, लक्ष्य बैच, जिसमें पचानवे परसेंट कोर्स कंप्लीट हो चुकी हैं। सिर्फ ट्रेड के लिए यह बैच है, सिर्फ टेक्निकल बैच है, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी इसके अंदर है, उसी के लिए यह बैच है। इसके माध्यम से आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो आपकी चॉइस जिस हिसाब से है उस हिसाब से बैचेज रखी गई हैं। सिंगल फेज मोटर 120 वोल्ट 50 हर्ट्ज की लाइन से 5 एम्पियर खींच रहा है, मोटर का पावर फैक्टर पैंसठ परसेंट है, सक्रिय शक्ति कितनी होगी? बड़ा अच्छा प्रश्न है साथियों। लोड करंट आईएल का मान 5 एम्पियर है, वोल्टेज 120 वोल्ट है, पावर फैक्टर आपका 0.65 दे दिया है। आपसे कह रहा है सक्रिय शक्ति यानी एक्टिव पावर क्या है साहब, सक्रिय शक्ति यानी एक्टिव पावर, एक्टिव पावर। वैज्ञानिकों ये एक्टिव पावर कितना होगा, आप सब जानते हैं क्या होता है, वी आई कॉस फाई होता है। पी एफ ही तो मेरा क्या है, कॉस फाई है। भी का मान विद्यार्थी जी फटाफट यहाँ लिख दीजिए और गुना कर दीजिए। भी 120 है, आई मेरा क्या है 5 है, पावर फैक्टर 0.65 है। सॉल्व करिए, how much will be the magnitude विद्यार्थियों, 390 वाट होगा। क्या होगा, 390 watt. Right answer is option number B साहब। क्या हो जाएगा, option number B. Very good, सारी डाटा मेरे पास है। वी आई कॉस फाई हमारा क्या होता है, actual power, real power, true power का फॉर्मूला होता है, उसको पुट किए, मैग्नीट्यूड को कैलकुलेट किए, आंसर प्राप्त कर लिए। आइए अगला प्रश्न।
तीन फेज अल्टरनेटर थाउजेंड आरपीएम की गति से चल रही है, प्रति फेज 2000 वोल्ट उत्पन्न हो रहा है, क्षेत्र फील्ड एक्साइटेशन भी दे रहे हैं, 2000 आरपीएम पर ही रन करती हैं, प्रति फेज उत्पन्न वोल्टेज कितना होगा? अच्छा क्वेश्चन है। ई एवरेज देखिए, ई एवरेज आपका क्या दे दिया है, पी फाइव बटा सिक्सटी होता है। क्या होता है? पी फाइव बाई साठ होता है। और आप यह जानते हैं कि मेरा जो एवरेज वैल्यू है वह कहीं न कहीं समानुपाती मेरे स्पीड का होता है, यानी आप क्या लिख सकते हैं, E one by E two बराबर N one by N two लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? आराम से लिख सकते हैं, बस इसी का यूज करिए। आपके पास साथियों ई वन दे दिया है कितना, दो हज़ार, ई टू आपको मालूम नहीं है, एन वन आपको कितना दे दिया साथियों बताइए जरा। एन वन स्पीड मेरा वन थाउजेंड आरपीएम और दूसरा मेरा क्या है दो टू थाउजेंड आरपीएम, यहाँ भी वन थाउजेंड, यहाँ आपका टू थाउजेंड। सिंप्लीफाई करिए, ई टू बराबर क्या लिखेंगे, टू थाउजेंड इंटू टू थाउजेंड, अब बटा क्या हो जाएगा वन थाउजेंड, वन थाउजेंड से दो बार में कटा, आफ्टर that four thousand volt हो जाएगा। कितना हो जाएगा, फोर थाउजेंड वोल्ट हो जाएगा। Right answer is option number A. बिल्कुल विद्यार्थी जी, अंशु कुमारी, प्रियंका कुमारी, विनय कुमार सिंह, प्रीति कुमारी, शिव नारायण, दिव्या, डीआरएम इंस्ट्रक्टर, वाह बहुत अच्छा नाम है, सभी लोगों ने सही जवाब दिया है। राइट आंसर इज ए. अगला प्रश्न है, अगर आठ पोल पिच है, पोल की संख्या आठ है, आर्मेचर स्लॉट की संख्या क्या होगी? आपको पोल पिच कह दिया इसने साहब आठ, और उसके बाद पोल इसने कितना कह दिया आठ। आपसे पूछ रहा है आर्मेचर स्लॉट क्या होगा। अब आर्मेचर स्लॉट आपसे पूछ रहा है क्या होगा। वैज्ञानिकों आर्मेचर स्लॉट की संख्या होती है पोल की संख्या गुना पोल पिच। क्या होती है? पोल की संख्या गुना आपकी पोल पिच होती है। मल्टीप्लाई कर दीजिए ना, पोल की संख्या आठ है, आप पोल पिच कितना है जी आठ है, टोटल क्या हो गया sixty four. Option number B is the right answer. Pole pitch आठ है, पोल भी आठ है, आर्मेचर स्लॉट बराबर होता है पोल की संख्या गुना पोल पिच बटा नीचे दोनों का मान रख दिए आठ गुना आठ, फाइनली क्या मिल गया सिक्सटी फोर मिल गया। ठीक है विद्यार्थियों, मेरे जस्ट बाद कंप्यूटर का भी डिस्कशन होना है, नॉनटेक का डिस्कशन नहीं होगा, कंप्यूटर का भी डिस्कशन होना है, तो आप लोग बने रहेंगे। अभी कुछ और प्रश्न मैं करूंगा, फिर सुजय सर आपके बीच आएंगे। देखिए बड़ा अच्छा प्रश्न है, किस वाइंडिंग में कॉइल ओवरलैप करती है और कुंडली रखने के बाद आर्मेचर पीछे की दिशा में घूम जाता है? ओवरलैपिंग तो तभी होगा, ठीक है, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, एनएस का मतलब होता है <laughs> यहां पर ध्यान दीजिएगा, एनएस मतलब सिंक्रोनस स्पीड होता है, ये बात सही है। एनआर मतलब रोटर स्पीड होता है, ये भी बात सही है, लेकिन रिपल्सन मोटर स्टेपर मोटर में एनएस मतलब होता है क्या साथियों? नंबर ऑफ स्टेटर टीथ। क्या होता है? Number of stator teeth. NR मतलब होता है number of rotor teeth. Rotor में कितने दांत हैं और आपके स्टेटर में कितने दांत हैं, इसकी संख्या भी एनएस एनआर से व्यक्त की जाती है। विद्यार्थियों यहाँ जो तस्वीर है इसमें आप देख रहे हैं हमारी वाइंडिंग क्या हो रही है साहब, एक दूसरे पे ओवरलैप कर रही है, यानी ये पैरेलली अरेंज है। और जब पैरेलली बढ़ते हुए सेक्शन में अरेंज है तो इस तरह की वाइंडिंग जो पैरेलली सेट होती हैं उसे लैप वाइंडिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? लैप वाइंडिंग कहते हैं। और यह जो लैप वाइंडिंग है इसमें आप जानते हैं यह लैप वाइंडिंग मेरा क्या होता है, इसमें ए बराबर पी होता है, यानी समानांतर पथ की संख्या पोल के बराबर होती है और पोल के बराबर होती हैं और इसमें समानांतर पथ ज़्यादा होते हैं। इसको समांतर वाइंडिंग के नाम से भी हम लोग जानते हैं। इस वाइंडिंग का प्रयोग जो है उच्च धारा उत्पन्न करने के लिए, हाई करंट उत्पन्न करने के लिए और कम वोल्टेज की प्राप्ति के लिए करते हैं। तो लो वोल्टेज और हाई करंट के लिए इसका प्रयोग करते हैं। मेरा राइट आंसर क्या हो जाएगा साहब? Right answer is lap winding. क्या हो जाएगा? Lap winding. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब वेव वाइंडिंग में क्या होगा? सीरीज होगा। वेव वाइंडिंग क्या कहलाएगा? सीरीज कहलाएगा। आइए साथियों अगला प्रश्न आपके बीच है। आठ पोल का lap wound DC machine, 720 armature conductor है, उसमें पोल पिच 70% समाविष्ट करता है। प्रत्येक पोल फेस में कंपनसेटिंग वाइंडिंग में कंडक्टर की संख्या कितनी होगी? बड़ा अच्छा प्रश्न है। आइए जरा मैं बता दूं, जो मेरी कंपनसेटिंग वाइंडिंग में कंडक्टर की संख्या प्रति पोल, इसका गणितीय सूत्र होता है जेड बटा ए पी। क्या होता है? जेड बटा ए पी। और यहां हो जाएगा पोल आर्क बटा पोल पिच। क्या होगा? पोल आर्क बटा पोल पिच। वैज्ञानिक जी पोल आर्क बटा पोल पिच होता है। मेरे पास क्या क्या डाटा मालूम है देख लीजिए। मेरे पास टोटल कंडक्टर इसने कह दिया आर्मेचर में 720 है तो मैंने पुट कर दिया। समानांतर पथ की संख्या आप जानते हैं लैप है और आपका 8 पोल है, तो जितना पोल होगा उतना समानांतर पथ होगा, तो ए भी मेरा 8 होगा और पी भी मेरा 8 होगा। रही बात पोल आर्क बटा पोल पिच, तो इसने कहा है 70% समाविष्ट करता है, तो 70% के बिहाफ में हम यहाँ क्या करें, 0.7 से गुना कर दें, चलेगा?
बस इतनी छोटी सी चीज है। अगर फॉर्मूला आपके पास है, डाटा को रख दीजिए, आंसर कैलकुलेट कर लीजिए। ये सॉल्व करिएगा तो आएगा 7.875। हम पॉइंट में वैल्यू नहीं लेंगे, जब भी लेंगे पूर्ण संख्या के रूप में लेंगे तो आपका 8 कंडक्टर प्रति पोल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 8 कंडक्टर प्रति पोल हो जाएगा, इसमें कोई शक नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं साहब। क्या चालक में असमान धारा वितरण का प्रभाव है? अगर आपके कंडक्टर में करंट का मान हर जगह यूनिफॉर्म नहीं होता है, करंट हर जगह क्या होती है, एक समान नहीं रहती है, असमान रहती है, कहीं करंट ज्यादा कहीं करंट कम। आप सब जानते हैं हम ट्रांसमिशन लाइन में एसी एसआर कंडक्टर का यूज करते हैं, aluminium conductor steel reinforced. Steel आपकी विद्युत की चालक होती नहीं है, चारों ओर का जो आपका एल्यूमिनियम है वही धारा को प्रवाहित कराने का काम करता है। तो चारों ओर जो नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसे दो परेशानी क्रिएट होती हैं। ये तो आप देख रहे हैं हर जगह, ये हमारी स्किन इफेक्ट एक अकर होती है। और दूसरा होता है सारा का सारा कंसंट्रेशन एक पर्टिकुलर सेक्शन में ही बढ़ने लग जाता है और ऐसी परेशानी को हम प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट कहते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा स्किन एंड प्रॉक्सिमिटी प्रभाव, ये दोनों, ये सब आपका हाई ट्रांसमिशन लाइन में साथियों होता है, ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन में साथियों होता है, इसमें कोई शक नहीं है। Right answer is option number D. चलिए आगे बढ़ते हैं। इनपुट प्रतिबाधा क्या होती है साथियों? बड़ा अच्छा प्रश्न है। क्वेश्चन कह रहा इनपुट प्रतिबाधा क्या होती है, तो विद्यार्थियों ध्यान रखिएगा, इनपुट प्रतिबाधा को हम लोग अभिलक्षण प्रतिबाधा यानी कैरेक्टरिस्टिक्स इंपिडेंस Z0 से भी सूचित करते हैं, और Z0 का मान होता है under root L by C. यहाँ L आपकी इंडक्टेंस है किसकी साहब? हमारे ट्रांसमिशन लाइन की, और C मेरी क्या है? डेवलप्ड कैपेसिटिव इफेक्ट है किसके बीच में? Inside between the two conductor of transmission line. High transmission line के रिस्पेक्ट में आपकी जो डेवलप होती है हमारी कैपेसिटेंस जो दोनों तरफ, तो आपकी वह आयोनाइजेशन ऑफ एयर के कारण, चारों तरफ आयोनाइजेशन ऑफ एयर के कारण, तो वो आपकी सी होती है। तो Z0 क्या हो गया? Under root L by C, option number C is the right answer dear friend. चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आगे बढ़ने से पहले बता दूं, आप लोगों का बड़ा सवाल था सर यही सेम टेस्ट हमको ऑनलाइन में कैसे मिलेगा? यही सेम टेस्ट ऑनलाइन में आपको platform ऑनलाइन टेस्ट ऐप को डाउनलोड करने से मिलेगा। अगर आप platform ऑनलाइन टेस्ट को डाउनलोड करते हैं तो आपको मिलेगा ब्रह्मा, आपको BSPHCL का फुल टेस्ट सेशन 1। तो आप सेशन 1 से जुड़ जाइए। अभी हमारी जो टेस्ट ऑफलाइन में चल रही है वो सेशन 1 का ही प्रतिरूप है जो आपके बीच उपलब्ध है, और बहुत जल्द हम सेशन 2 लॉन्च करेंगे, तो आप उसके साथ जुड़ सकते हैं। तो आप इससे जुड़िए और अपना प्रैक्टिस देना शुरू कर दीजिए। ऑफर निश्चित रूप से साथियों खत्म होने वाला है। आप platform by navin kumar singh application को डाउनलोड करके चार सौ निन्यानवे से अधिक जो भी बैचेज हैं उस बैचेज पे परचेज में जब जाएंगे तब वहां पर आपका स्टिकर मिलेगा, वहां शिवा थर्टी कैपिटल में S H I V A Shiva thirty वो आप वहां पुट करेंगे। और देन आप देखिए, बिल्कुल विद्यार्थी जी ट्यूसडे तक हम नया सेशन लॉन्च कर देंगे, बहुत जल्द मंगलवार तक नया सेशन लॉन्च कर देंगे। आइए, ट्रांसमिशन लाइन में समांतर वोल्टेज कितने पे भेजी जाती है? तो हमारी जो प्राइमरी ट्रांसमिशन लाइन है वहां वोल्टेज का मान 132 के भी 220 के भी के बीच साहब रहा करता है। अगर यहां पर रहता 400 के भी, यहां रहता 765 के भी, तो हम उसी को टिक लगाते, लेकिन दिए गए सभी ऑप्शन में मैक्सिमम मान कितना है, 132 और 220 है, इसलिए साहब राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए है साथियों। ठीक है, चलिए राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन के लिए सर्ज इंपिडेंस की सीमा क्या होती है? तो आप याद रख लीजिएगा 400 से 600 होती हैं। हमारे केबल में कितनी होती हैं, 40 ओम से लेकर 60 ओम तक होती हैं। याद रखिएगा अंडरग्राउंड केबल में 40 से 60, ओवरहेड में 400 से 600 ओम के बीच होती हैं। ठीक है, ओके साथियों, 400 केवी का three phase 50 hertz overhead transmission line single phase में सर्ज इंपिडेंस लोडिंग का मान क्या होगा, एस आई एल। इसी का पूरा नाम है सर्ज इंपिडेंस लोडिंग। क्या नाम है इसका, सर्ज इंपिडेंस लोडिंग। अब यहां कई बार क्वेश्चन ये पूछ सकता है सर्ज इंपिडेंस लोडिंग एसआईएल, इसका गणितीय मान कितना होता है, तो ये आपकी वी स्क्वायर बाय जेड होती है। क्या होती है, एसआईएल बराबर वी स्क्वायर बाय जेड। अब आपको याद रखिएगा जो जो वैल्यू दिया है उसको कैलकुलेट कर लीजिए। कैसे करिएगा साहब, जेड एस आपका जो है ये हमारी वही सर्ज इंपिडेंस है, तो हम लोग जानते हैं सर्ज इंपिडेंस का मान नॉर्मली 400 ओम तो होता ही है। अब वोल्टेज हमको दे दिया है 400 के भी, 400 का स्क्वायर बटा 400 कर दीजिए। How much will be the right answer? विद्यार्थियों बहुत आसानी से आप निकाल लीजिएगा। आफ्टर सॉल्विंग क्या मिल जाएगा, 400 गुना 400 दस के पावर तीन तीन छः, यानी 400 गुना 400 है ना गुना 10 के पावर 6, अब बटा नीचे 400, 400 से 400 कट गया, 400 megawatt is the right answer, option number B. क्या हो गया, 400 मेगावाट, राइट आंसर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं।
प्रिय विद्यार्थियों, कूपन 499 से ऊपर की प्राइस का जो बैच है सिर्फ उसी पर कूपन लगेगा। 499 से कम के किसी बैच पर कूपन नहीं लगेगा। अगर आप सोचते हैं बुद्ध बैच में लगेगा तो नहीं लगेगा, बिजली में लगेगा नहीं लगेगा, कूपन लगेगा आपको विद्युत बैच में 999 का है। तो आप लोगों को कोई कंफ्यूजन होती है, सामने स्क्रीन पर नंबर जा रहा है, उस नंबर पर आप कॉल करके सारी जानकारी लीजिए। अभी हमारे क्वेश्चन को कंप्लीट करने दीजिए, ठीक है, और मेहनत करिए। इसका पीडीएफ आपको हम देने में सक्षम नहीं है। यह टेस्ट ऑफलाइन में आयोजित होती है, ऑनलाइन में सेम यही test platform online test app पर होती हैं, वहां सारी चीजें उपलब्ध हैं, ठीक है। ये आपकी सुविधा और आपके ज्ञान के लिए मैं आपकी मदद के लिए कर रहा हूं और कोई विशेष बात नहीं है। ऑफलाइन के टेस्ट के छात्रों के डिस्कशन के माध्यम से हेल्प पहुंचाने का ये मेरा प्रयास है। 5000 किलोवाट 11 केवी 220 केवी पर पारेषित की जाए, विद्युत धारा का मान ज्ञात करिए। बड़ा अच्छा प्रश्न है साहब, विद्युत धारा के मान में कितनी कमी आ जाएगी? 5000 किलोवाट की शक्ति को 11 के स्थान पर 220 पर हम ट्रांसफर कर रहे हैं, यानी शुरुआत में आपका VI का मान कितना है? 5000 किलोवाट है। शुरुआत में कितना है? 5000 किलोवाट है, और आप 11 पे करना चाहते हैं तो आई बराबर देख लीजिए 5000 किलोवाट, अब बटा हम क्या कर दें साहब 11, 11। जब इसको सॉल्व करते हैं तो मान कितना मिलेगा? बाईस, चार सौ चौवन दशमलव पाँच चार, four fifty four point five four आपकी एम्पियर क्या हो जाएंगी, हमारी करंट हो जाएंगी। अगर इसी को हम लोग क्या करें, 220 केवी पर जब भेजना चाहें तब क्या होगा, तब आई का मान हो जाएगा 5000 बाय 220। अब इसको जब सॉल्व करिएगा तो वैल्यू मिलेगा आपका 22.73, कितना आएगा 22.73 एम्पियर। तो जब 11 पे करते हैं तो चार सौ चौवन एम्पियर, और जब 220 पे करते हैं तो 22 एम्पियर। अब ऐसी परिस्थिति में देखिए तो कितने का चेंजर आया, धारा के मान में परिवर्तन कितना हो गया। देखिए विद्यार्थी जी, धारा के मान में परिवर्तन, यानी धारा के मान में परिवर्तन, तो आप इसको कैसे व्यक्त करिएगा, change in current, percentage change in current. तो इसी को साहब हम ऐसा लिख दें, मेरा पहले था चार सौ चौवन दशमलव पाँच चार माइनस कर दीजिए बाईस दशमलव सात तीन, अब बटा कर दीजिए चार सौ चौवन दशमलव पाँच चार, और गुना कर दीजिए हंड्रेड, गुना कर दीजिए हंड्रेड, कितना आ जाएगा विद्यार्थियों, ये 95% के आसपास आता है। तो पहले वाले से पंचानवे परसेंट की कमी आ जाती है। पुराने से कितनी कमी आ जाती है, पंचानवे परसेंट की कमी आ जाती है, ठीक है। चलिए।
आज का आखिरी प्रश्न और फिर आपका कंप्यूटर का कार्यक्रम स्टार्ट हो जाएगा। कह रहा है हजार किलोमीटर की लंबी संचरण लाइन में प्रति फेज विद्युत लाइन का प्रेरकत्व 1.9 मिली हेनरी प्रति केएम है, यानी एल दे दिया है 1.9 मिली हेनरी प्रति किलोमीटर। उसके बाद कैपेसिटेंस दे दिया है 14.2 नैनो फेराड प्रति किलोमीटर। आपसे कह रहा सर्ज इंपिडेंस निकालने के लिए, वैज्ञानिकों सर्ज इंपिडेंस क्या हो जाएगा? Under root L by C. क्या हो जाएगा? Under root L by C हो जाएगा। मान रखिए और आंसर बता दीजिए। बहुत ही आसान प्रश्न है साथियों, अगर फॉर्मूला मालूम है तो कुछ भी कठिन नहीं है। 1.9 point nine into ten के पावर माइनस थ्री, आप बटा कर दीजिए 14.2 इंटू टेन के power minus nine. How much will be the magnitude after solving? हमें सॉल्व करने पर मिलेगा तीन सौ पैंसठ दशमलव सात ओम, यानी छह ओम जो है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर ए तीन सौ चौसठ दशमलव छह इज द राइट आंसर साथियों। ठीक है, चलिए तो अब हमारा समय हो रहा है आपसे विदा लेने का, और आपके बीच अब सुजय सर कंप्यूटर की चर्चा करेंगे। और कल फिर साथियों सेम टाइम में 12 बजे हम फिर से जो टेस्ट आज हमारी शाम पाँच से साढ़े छः के बीच में आयोजित होंगी ऑफलाइन, उसके डिस्कशन के साथ हम आपके बीच उपस्थित होंगे। कल सेम यही टाइम में मंडे को 12 पीएम से 2 पीएम, 2:30 पीएम, जब तक मैं डिस्कशन कंप्लीट हो जाए तब तक के लिए साथियों आप सब खूब मेहनत करिए, मन से पढ़िए, तैयारी करिए। हमारी बैचेज लेने की इच्छा है तो आप platform by navin kumar singh application पे बैच ले सकते हैं। अगर आपको टेस्ट से जुड़ना है तो आप platform ऑनलाइन टेस्ट के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं। आप सब लोग सेलेक्ट हों, इसी शुभकामनाओं के साथ कल फिर मिलते हैं।
एक मिनट कर देते कर दे इसको। P S P H sir P F में तो यही है पहले से। चलो चलिए, गुड आफ्टरनून आप सभी को, कैसे हैं आप लोग? ठीक है, चलिए थोड़ा सेव हो रहा है, एक दो मिनट रुक जाइए, फिर हम कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं। बस एक दो आ चलिए ठीक है, ठीक है, ओके, गुड आफ्टरनून। एक दो मिनट रुक जाइए, ज़रा सा पीडीएफ ये सेव हो जा रहा है आपका।
आ, सर जी का बैच लाओ। हाँ हाँ ठीक है, है है एप्ली एप्लीकेशन पे अवेलेबल है, आप चेक ही नहीं करते हैं ना, चेक नहीं करते इसलिए वो ऐसा बोल रहे हैं, ठीक है। एक सेकंड रुक जाइए, जस्ट इसको सेव होने दीजिए थोड़ा सा। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून आप सभी को, ठीक है। वेट करिए जो दो सेकंड, हाँ चलिए हो गया। चलिए रेडी है आप लोग कंप्यूटर पढ़ने के लिए? रेडी है ना? चलिए चलिए करें स्टार्ट, फिर बताइए स्टार्ट करें? Okay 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 okay, wait करिए। चलिए देखिए आप लोग को भी साथ साथ में आंसर देना है, समझ गए बातों को? चलिए दीजिए पहला प्रश्न का आप आंसर दीजिए। अभी आया नहीं, एक सेकंड रुक जाइए। चलिए चलिए देखिए आपका पहला प्रश्न यही है, इसका आंसर दीजिए क्या होगा आपको। क्या कह रहा है पहला प्रश्न, ध्यान से देखिए। कह रहा है क्या आपका कि what is the shortcut key to open, क्या ओपन करने के लिए, तो विंडो एक्सप्लोर को ओपन करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की का आप यूज करेंगे ये बताया जा रहा है। आपको हिंदी में पढ़ना है तो हिंदी में भी पढ़ सकते हैं, सेम ही चीज है आपका। इसका ठीक है, ले जाइए ले जाइए ले जाइए, ठीक है। चलिए देखिए तो क्या हो जाएगा आपका, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ये हो जाएगा विंडो की प्लस में आपका ये। इसका काम क्या होता है, ओपन करने के लिए, ओपन क्या आपका आने की विंडो एक्सप्लोर, एक्सप्लोर। उसी तरह से यहाँ क्या है आपका आने की विंडो की और डब्लू है, ये किसका शॉर्टकट की है, तो जब आप कोई सेटिंग को देखते हैं, सेटिंग को खोलने के लिए या सेटिंग को देखने के लिए, इसलिए सेटिंग, सेटिंग को देखने के लिए, देखने के लिए आप इसका यूज करते हैं। शॉर्टकट की से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता ही आता है, तो सबको आप ध्यान से देखते चलिए। कंट्रोल प्लस में आने की वो का यूज जो करते हैं ये कब करते हैं, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को ओपन करने के लिए, आने की माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ऑफिस को ओपन, ओपन करने के लिए। समझ गए बातों को? तो अगर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का ओपन करना होगा तो कंट्रोल प्लस में ई हो जाएगा। अगर आपको विंडो को एक्सप्लोरर के ओपन करने के लिए विंडो प्लस में ई हो जाएगा। सेटिंग को देखने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, तो ये हमारा विंडो प्लस में डब्लू का यूज करेंगे तो हम सेटिंग को देख सकते हैं। एक प्रश्न से इतना बात आपको याद रखना है, ठीक है। हाँ, ए नंबर होगा। अगला देखिए, अगला क्या कह रहा है आपका, कह रहा है कि यू क्लिक एट यू. जब आप यू पर क्लिक करते हैं, जब कोई भी चीज को आप सेलेक्ट कर लेते हैं और यू पर क्लिक करते हैं तो इसका मतलब क्या करते हैं, अंडरलाइन करते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ये चीजें हम यहाँ पे मान लीजिए कि हम अपना नाम लिख दिए। अब आपको हम क्या बोले कि सबसे पहले आप होम पेज में जाएंगे और जब होम में जाएंगे तब वहां अगर आप इसको सेलेक्ट करके और यू पे क्लिक करेंगे तो इसके मतलब अंडरलाइन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अंडरलाइन। तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। अब बताइए अगर यू पे ना सिलेक्ट करके, सिलेक्ट करने के बाद यू पे ना क्लिक करते, अगर आप बी पे क्लिक करते तो इसके मतलब क्या हो जाता, ये पूरा का पूरा आपका बोल्ड हो जाता। क्या हो जाता, बोल्ड हो जाता। बोल्ड के लिए आपको बी पे क्लिक करना है, ठीक है। और इटालिक, जैसे कि अगर आप ये चाहते हैं कि इटालिक हो जाए, ये सब के सब ऐसे थोड़ा टिल्ट हो जाए, तो आप क्या करेंगे, आई पे क्लिक करेंगे। अगर आप आई पे करेंगे तो क्या हो जाएगा, इटालिक हो जाएगा। और बी पे करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, बोल्ड हो जाएगा। और यू पे करेंगे तो क्या हो जाएगा, अंडरलाइन हो जाएगा। समझ गए बातों को? तो ये सब आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ठीक है। और आई पे करेंगे तो इटालिक हो जाएगा, बी पे करेंगे तो बोल्ड हो जाएगा, और यू पे करेंगे तो आपका अंडरलाइन हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, कंप्यूटर जिस लेवल का पूछा उसी लेवल का कीजिएगा टेस्ट में। हाँ बिल्कुल, आप टेंशन नहीं लीजिए, उसी लेवल का करेंगे, लेकिन एक दो थोड़ा बेसिक क्वेश्चन भी आपको मिलेगा, बाकी क्वेश्चन कुछ एडवांस भी मिलेगा, कुछ उससे भी एडवांस मिलेगा, उसका आपको टेंशन नहीं लेना, जो कराते हैं उसको ध्यान से करिए, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे कह रहा है क्या, एक character that is raise above the base line and is a smaller is known as. कहने का क्या मतलब है, जैसे कि मान लीजिए कि आप ऐसे एक्स लिखे, ठीक है, और इसको इसके ऊपर जब आप ऐसे स्क्वायर कर देते हैं ना, तब क्या होता है, या अगर एक्स लिखे इसके नीचे में अगर टू कर देते तो क्या होता है, ये ऊपर में अगर रेज कर देते तो इसको क्या बोलते हैं, सुपर स्क्रिप्ट। ये क्या होता है आपका, यानी कि सुपर स्क्रिप्ट होता है, ठीक है। और जब नीचे में इसको ले आते तो इसको क्या बोलते हैं हम, तो सब स्क्रिप्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सब स्क्रिप्ट। और ध्यान से देखिए, जैसे कि आप वाटर लिखते तो एच टू ओ लिखते हैं ऐसे, अब यहाँ पे हाइड्रोजन के साथ जो टू लगे ये क्या है आपका, तो ये आपका सब स्क्रिप्ट है। लेकिन जब मैथ में आप इक्वेशन पढ़ते हैं तो वहां क्या देखते हैं, जो एक्स स्क्वायर लिखते हैं तो ये आपका क्या हो जाता है, ये आपका हो जाता है सुपर स्क्रिप्ट। क्या हो जाता है आपका, तो सुपर स्क्रिप्ट आपका हो जाता है। समझ गए बातों को। अब इसका शॉर्टकट की भी याद रखना है। सुपर के लिए क्या होता है आपका, तो कंट्रोल प्लस में आपका यानी कि शिफ्ट प्लस में आपका प्लस होता है। तो ये किसके लिए होता है? सुपर के लिए। और सब के लिए क्या होता है? तो कंट्रोल प्लस आपका होता है, ये किसके लिए? सब स्क्रिप्ट के लिए। तो ये दोनों आपका क्या है? तो शॉर्टकट आपका क्या है? तो की है। समझ गए बातों को? तो ये सब आपको याद रखना है। क्या क्या याद रखिएगा? देखिए जब ही रेज की बात कर रहा है ऊपर के लिए तो मतलब क्या हो जाएगा? सुपर स्क्रिप्ट हो जाएगा, तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। सुपर स्क्रिप्ट का मतलब ऊपर में, सब स्क्रिप्ट का मतलब नीचे में जाएगा। सुपर स्क्रिप्ट के लिए आपका कीवर्ड मतलब शॉर्टकट की क्या है? तो कंट्रोल प्लस में शिफ्ट आपका और फिर प्लस का यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा? यानी कि सुपर। और जब सब स्क्रिप्ट का बात करेगा तो कंट्रोल प्लस में हम कंट्रोल के साथ प्लस का यूज करेंगे तो सब स्क्रिप्ट हो जाएगा। तो अगर ये रेज बोला है तो हम सी लगाएं सुपर स्क्रिप्ट, लेकिन अगर ये डाउन बोला रहता तब क्या हो जाता? सब स्क्रिप्ट हो जाता। ठीक है, चलिए आगे देखिए। आगे कह रहा आप यहाँ पे देखिए, ध्यान से देखिए, कह रहा है कि ये माउस और ट्रैक बॉल और जॉयस्टिक ये सब क्या है? तो ये सब आपका, आप बोल सकते हैं कि ये सब पॉइंटिंग डिवाइस है। क्या है आपका? पॉइंटिंग डिवाइस है। समझ गए? पॉइंटिंग आने की इसे इनपुट देने का भी आप काम करते हैं। क्या काम करते हैं? इनपुट देने का भी काम करते हैं। देखिए जैसे कि इसमें आपका माउस हो गया, इससे आप क्या देते हैं? तो इनपुट देते हैं। क्या देते हैं आप? इनपुट देते हैं। ठीक है, और जो आपका ट्रैक बॉल है इससे भी आप इनपुट देते हैं, लेकिन कैसा वाला इनपुट तो देते हैं, लेकिन जब कोई इनपुट मतलब जब कोई मोशन में आपको इनपुट देना हो, यानी कि मोशन के साथ अगर आपको इनपुट देना है तो किसका यूज करेंगे? ट्रैक बॉल को। यानी कि आप यहां लिख सकते हैं कि मोशन के साथ इनपुट, किसके साथ? मोशन के साथ साथ इनपुट दे रहे हैं आप, इनपुट दे रहे हैं। समझ गए? तो पहली बात ये पूछा जाता है कि ट्रैक बॉल का हम यूज जो करते हैं वो किस लिए? तो इनपुट देने के लिए, लेकिन जब मोशन के साथ यानी कि मोशन में हमको इनपुट देना होगा तब। जो आपका जॉयस्टिक है ये भी आपका क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। क्या है आपका? तो इनपुट आपका डिवाइस है, डिवाइस है। लेकिन इसका यूज कहाँ करते हैं? यूज कहाँ पे करते हैं? तो जो हमें गेम खेलते हैं ना, और उसके अंदर जो उसके मोशन को और डायरेक्शन को जो कंट्रोल करते हैं जॉयस्टिक के माध्यम से ही करते हैं। तो इसका यूज कहाँ करते हैं? तो गेम खेलने में, गेम खेलने में इसका यूज करते हैं। डायरेक्ट पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा इनपुट डिवाइस है जिसका यूज हम गेम खेलने में करते हैं, तो ये आपका कौन सा हो जाएगा? जॉयस्टिक हो जाएगा। ठीक है, एक तो ये हो गया। और दूसरी बात आपका क्या हो जाता है कि ये पूछा जाता है आपका कि अगर हमें किसी मोशन को आने के जैसे कि उसको कंट्रोल करना है, कर्सर के ऊपर अगर हमें कंट्रोल करना है या अपने हिसाब से उसको डायरेक्शन को चेंज करना है तो किसका प्रयोग करते हैं? तभी अभी हम जॉयस्टिक का ही प्रयोग करते हैं। तो यहाँ से आपको तीनों याद रखना है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखिए।
सर हिंदी में भी क्वेश्चन को पढ़िए, देखिए ना हिंदी में भी वही लिखा है, माउस या अंग्रेजी में माउस हिंदियों में लिखा है तो क्या पढ़े, ट्रैक बॉल इंग्लिश में लिखा हुआ है, आपका जॉयस्टिक हिंदी में सिर्फ लिखा गया है थी इंग्लिश है ना, इसको पढ़ेंगे तो जॉयस्टिक ही ना पढ़ेंगे, तो क्या पढ़े हिंदी में आप ही बताइए। अरे हिंदी में ही है, देखिए इसी इंग्लिश को हिंदी में ना लिख दिया इधर, ध्यान से देखिए वही चीजें हैं, ठीक है। अगला देखिए, आप लोग सिर्फ इंग्लिश के नाम पे ना भड़क जाते हैं, है कुछ नहीं। देखिए <laughs> ठीक है, अब हंसिए, देखिए ये क्या लिखा हुआ है, माउस लिखा हुआ है हिंदी में और इंग्लिशों में माउस लिखा है, ट्रैक बॉल भी हिंदी में इंग्लिशों में ट्रैक बॉल, तो कैसे पढ़िएगा उसको। चलिए अगला देखिए, अगला कह रहा है आपका कि what is e commerce. E commerce का मतलब क्या है, अभी जितना भी कुछ जो आप शॉपिंग करते हैं इंटरनेट के माध्यम से वो सब क्या है, तो ई कॉमर्स है, ठीक है। ट्रैक बॉल का यूज क्या है सर, ट्रैक बॉल आपका इनपुट डिवाइस है, जब आपको कोई भी चीज मोशन के साथ इनपुट देना होता है तो किसका प्रयोग करते हैं, ट्रैक बॉल का यूज करते हैं, ठीक है। अगला देखिए, अगला आपका क्या है कि ई कॉमर्स, जितना भी आप इंटरनेट पे जितना भी कुछ करते हैं, जैसे कि कोई चीज खरीद रहा है बेच रहा है, जितना भी कुछ है वो सब क्या है आपका ई कॉमर्स है। तो बाइंग और आपका क्या selling product service over the internet, जब इंटरनेट के ऊपर आप ये सब काम करते हैं तो आपका क्या हो जाता है, यही आपका ई कॉमर्स कहलाता है। अन्य की इंटरनेट की सहायता से उत्पाद और सर्विस खरीदना और बेचना ही आपका क्या कहलाता है, ई कॉमर्स। तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, डी इसका हो जाएगा, क्या हो जाएगा डी। सभी लोग सही दे रहे हैं, इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगला देखिए, अगला आपका कह रहा है कि यदि आप अपने पीसी की कार्य दक्षता यानी कि कार्य क्षमता को बेहतर करना चाहते हैं तो आपको निम्नलिखित में से किसको अपग्रेड करेंगे। मतलब अगर आप अपने जो पीसी है यानी कि जो पर्सनल कंप्यूटर है उसको आप अच्छा करना चाहते हैं, कार्य दक्षता को बढ़ाना चाहते हैं, तो किसको आप अपडेट करेंगे यानी कि सही करेंगे। हाँ ठीक, आप लोग आंसर दे रहे हैं, किसका करेंगे, सीपीयू को। किसको अपडेट करेंगे, सीपीयू को अपग्रेड करेंगे। देखिए सीपीयू क्या होता है आपका, तो सेंट्रल, इसको क्या बोलते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग आपका यूनिट होता है। इसको हम और क्या बोलते हैं, तो ब्रेन ऑफ कंप्यूटर भी बोलते हैं। ब्रेन, इसको और क्या बोलते हैं हम, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर भी बोलते हैं, ठीक है। देखिए ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर बोलते हैं, और क्या बोलते हैं इसको, तो प्रोसेसर, प्रोसेसर भी बोलते हैं। तो तीनों में से कोनो नाम पूछ ले तो आपको बता देना है सीपीयू के बारे में ही चर्चा हो रहा है। सीपीयू में आपका कितना कंपोनेंट होता है, तो ये आपका सीपीयू, इसके अंदर आपका तीन गो कंपोनेंट होता है। सबसे पहले आपका सीयू होता है यानी कि कंट्रोल यूनिट, उसके बाद एएलयू होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, और उसके बाद आपका क्या होता है एमयू होता है यानी कि मेमोरी यूनिट। एमयू का आपका काम क्या होता है, तो ये स्टोर करना। एएलयू का काम क्या होता है, तो जितना भी मैथ से संबंधित चीज होता है, जैसे कि जोड़ घटाव गुना भाग जो होगा, यानी कि मैथमेटिकल ऑपरेशन जो होगा।
मैथमेटिकल ऑपरेशन ऑपरेशन जैसे कि आपका क्या हो जाएगा, मैथमेटिकल की बात करें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, जैसे कि जोड़ का काम, घटाव का काम, गुना का काम हो गया, भाग का काम हो गया, रूट हो गया, ठीक है, एक्सपोनेंशियल हो गया, कोई डाटा मैनिपुलेशन हो गया, तो ये सब काम किसका हो जाएगा, एएलयू का, यानी कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट का ये काम होता है। कंट्रोल यूनिट का काम क्या होता है कि कंट्रोल करना, ये किसको कंट्रोल करेगा, तो जो हम इनपुट दे रहे हैं और जो हमारा आउटपुट बाहर जा रहा है इसको कंट्रोल करने का ये काम करेगा। तो इसका जो कंट्रोल आपका यूनिट है, ये सीयू जो है ये क्या करता है, तो इनपुट आउटपुट को कंट्रोल करता है। जो आपका इनपुट है और क्या है आपका आउटपुट है, इसको क्या करता है, ये कंट्रोल करता है, कंट्रोल करता है। समझ गए बातों को, क्या करता है, कंट्रोल करता है। इनपुट आउटपुट को जो कंट्रोल करता है कौन करता है, तो सीयू करता है, ठीक है। इतना बात आप समझ गए। नेक्स्ट सर, ठीक है, कुछ एक्सप्लेनेशन है, देखते चलिए, खाली नेक्स्ट नेक्स्ट बढ़ने से थोड़ी ना होगा। चलिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला देखिए, अगला कह रहा है कि which of the following is an example of example of communication device. Communication device का आपका एग्जाम्पल कौन है आपको बताना है, ठीक है। मतलब कम्युनिकेशन डिवाइस का एक उदाहरण कौन है। देखिए हिंदी में देखिए और अंग्रेजी में दोनों में कम्युनिकेशन लिखल है, परीक्षा में भी ऐसे ही लिख देगा, समझ गए बातों को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी मोडम हो जाएगा। अब देखिए कैसे होता है, मोडम का फुल फॉर्म क्या होता है, मॉड्यूलेटर, मॉड्यूलेटर एंड आपका डी मॉड्यूलेटर, मॉड्यूलेटर होता है, ठीक है। क्या होता है मॉड्यूलेटर एंड आपका डी मॉड्यूलेटर। मोडम का काम क्या होता है, एक मिनट में मैं समझा देता हूं, आप समझने का कोशिश करिए। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे आपका पीसी है, ठीक है, और यहाँ से कौन बैठा है, तो सेंडर बैठा हुआ है, और आगे आपका यहाँ दूसरा पीसी है जो आपका कौन बैठा है, रिसीवर बैठा है। बीच में आपका मॉड्यूलेटर एंड आपका डी मॉड्यूलेटर दोनों आपका लगा हुआ रहता है, ठीक है। यहाँ जो आपके पास पीसी है, यहाँ कौन बैठा है, रिसीवर, रिसीवर मतलब आप यहाँ से भेज रहे हैं और यहाँ कोई कंप्यूटर पे रिसीव कर रहा है, समझ गए बातों को। अब ये आपका क्या होता है, मॉड्यूलेटर होता है। क्या है आपका, आने की मॉड्यूलेटर होता है। और ये क्या होता है आपका, डी मॉड्यूलेटर, डी मॉड्यूलेटर होता है। अगर हम आपको ये बोले कि काम कैसे करता है, तो देखिए जब भी आप कंप्यूटर से कुछ भी भेजते हैं इसके मतलब वो डिजिटल सिग्नल होता है। तो यहाँ से ट्रेवल करना स्टार्ट किया, ठीक है, और डिजिटल के फॉर्म में ये आगे बढ़ा। अब ये मॉड्यूलेटर का काम क्या होता है, डिजिटल से एनालॉग सिग्नल में बदल देना। और यही आपका पिछले बार का प्रश्न है कि क्या पूछा था कि मॉड्यूलेटर का काम क्या है, तो ये आपका कैसा सिग्नल है, तो बोलिएगा कि ये डिजिटल है, डिजिटल आपका सिग्नल है, समझ गए। ये कैसा सिग्नल है, तो ये आपका एनालॉग।
एनालॉग आपका क्या है तो सिग्नल है। समझ गए बातों को, कैसा सिग्नल है, ये आपका डिजिटल था, ये आपका एनालॉग। आगे फिर आपका क्या आ जाएगा तो डिजिटल सिग्नल ही आएगा, क्योंकि डिजिटल सिग्नल को ही हमारा कंप्यूटर समझता है। ये आपका क्या है तो डिजिटल, डिजिटल आपका सिग्नल है। समझ गए बातों को। तो देखिए आपसे पूछेगा मॉड्यूलेटर का काम क्या है, तो मॉड्यूलेटर क्या करता है तो डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में करता है, ठीक है। और डी मॉड्यूलेटर क्या करता है, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में करता है। ये ग्राफ आपको क्लियर रहना चाहिए, तब जाकर के आप एग्जाम में प्रश्न को बना पाइएगा, ठीक है। एक बार ये पूछा था, हो सकता है दूसरे बार कुछ और पूछ दे। इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, मेरा सेकेंड शिफ्ट है। चलिए ओके, देखिए आगे देखिए, हाँ डी होगा इसका आंसर, लेकिन आंसर से ज़्यादा जरूरत है कि आप इसको याद रखिए, इसको याद नहीं रखिए, खाली आंसर से कुछ नहीं बात बनेगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला हमारा ये जो है हमारा बुद्ध बैच है, अगर आप जुड़ना चाहते तो आप जुड़ सकते हैं हमसे। इसमें कंप्यूटर और आपको ट्रेड दोनों पढ़ाया जाएगा। ट्रेड वाले सर अभी डिस्कस करके गए हैं और कंप्यूटर हम कर रहे हैं, तो आपको सब लोग को जानते हैं आप लोग, ठीक है, तो विशेष बताने की जरूरत नहीं है। अगला देखिए, अगला आपका क्या है कि कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में त्रुटि को हटाना मतलब कहलाता है। जैसे कि मान लिया जाए जो कंप्यूटर आप सॉफ्टवेयर बना रहे हैं तो उसके अंदर कभी-कभी त्रुटि आ जाता है, मतलब एरर बग आ जाता है। तो बग को हम कैसे हटाते हैं, तो देखिए बग को हटाने के लिए हमें डीबगिंग उसमें करना पड़ता है। क्या डीबगिंग मतलब इसको सुधारीकरण करने के लिए। एक बात आपको पता होना चाहिए, जैसे कि कंपाइलर जो होता है ना, वो पूरे प्रोग्राम को एक ही बार में क्या करता है कि देख लेता है जहां जहां भी उसका मतलब एरर है। लेकिन इंटरप्रेटर का क्या काम होता है कि वो एक एक लाइन को चेक करता है, समझ गए। तो यहाँ पे आपको ये दोनों चीजें याद रखना है, एक तो आपका कंपाइलर, कंपाइलर और दूसरा आपका इंटरप्रेटर। इंटरप्रेटर कंपाइलर क्या का, करता है तो एक ही बार में पूरा पैराग्राफ को चेक कर लेता है, या फिर आप ये बोल सकते हैं कि हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में कर देता है। कंपाइलर का क्या काम होता है आपका, तो high, high level language, language को किसमें करता है, लो, लो लेवल लैंग्वेज में, लैंग्वेज में करता है, ठीक है। इंटरप्रेटर का काम क्या होता है, तो ये भी आपका सेम ही काम करता है, मतलब high level, level language, language को किसमें करता है, तो लो, लो लेवल लैंग्वेज में, लैंग्वेज में। तो सर इसमें अंतर क्या है, अंतर है, देखिए ध्यान से अंतर आपको नजर आएगा। इसका काम क्या होता है, एक ही बार में ये पूरा पैराग्राफ को देख लेता है, मतलब ये एक ही बार में काम कर देता है। और ये क्या करता है, लाइन बाय लाइन चेक करता है। इसका काम क्या होता है, आने की ये लाइन बाय लाइन चेक करता है, चेक करता है। एक असेंबलर भी होता है, उसका काम क्या होता है, असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में करना। यह भी मैं यहाँ लिख ही देता हूँ। देखिए एक आपका क्या होता है, असेंबलर, असेंबलर होता है। इसका काम क्या होता है, तो असेंबली, असेंबली लैंग्वेज, लैंग्वेज को किसमें करता है असेंबलर, तो असेंबली लैंग्वेज को किसमें करता है, मशीन लैंग्वेज में, मशीन लैंग्वेज में करता है। तो ये सब याद रखना है, सब के सब क्वेश्चन है, समझ गए बातों को। चलिए BSPCL मेरा एक ही नहीं। चलिए आगे देखिए, तो आगे आपका हो गया, समझ गए इसका काम क्या है, डीबगिंग, ठीक है। मतलब जो आप एरर को हटाना क्या कहलाता है, डीबगिंग। अगर मतलब उसमें अं-, अंदर एरर है तो इसका मतलब क्या है, बग है। तो ये तीनों जो पॉइंट देख रहे हैं ना, इसको बड़ी ध्यान से आप पूरा को याद रखिएगा, प्रश्न यही सब बनता है आपका। आगे देखिए, आगे कह रहा है आपका कि विच की delete the character left side. इस बातों को ध्यान रखिएगा तब आपका प्रश्न बनेगा। किसका पूछ रहा है, कैरेक्टर लेफ्ट साइड को डिलीट करना। यहाँ पे देखिए, जैसे मैं लिख देता हूँ, मैं लिख दिया हूँ क्या, ए बी सी आपका D E, A B C D हो गया, ई एफ जी और एच लिख दिए, ठीक है। और हम क्या बोले, कर्सर हम यहाँ पे डाल दिए कहीं बीच में, ठीक है। ये कह रहा है लेफ्ट साइड को, मतलब इधर वाला को डिलीट करना है, इधर वाला को क्या करना है आपका, लेफ्ट साइड के कर्सर का जो लेफ्ट साइड है उसको, ये आपका क्या हो गया, तो कर्सर हो गया, ये क्या हो गया, कर्सर हो गया। इधर का अगर डिलीट करना है, डिलीट करना है, तब आप किसका प्रयोग करेंगे, तो बैक स्पेस का। अगर इधर का डिलीट करना होता, राइट साइड का अगर डिलीट करना होता, तब आप किसका प्रयोग करते, राइट साइड का अगर डिलीट करना होता तब हम डिलीट बटन का प्रयोग करते। तो समझ गए बातों को। अगर ये लेफ्ट साइड पूछा है तो बैक स्पेस, और राइट साइड हो जाता, लेफ्ट के जगह राइट कर देता, तब क्या हो जाता है आंसर, तब डिलीट बटन को क्लिक करते हैं। होम से क्या करते हैं, तो कोई भी पैराग्राफ के स्टार्टिंग में जाते हैं, क्या जाते हैं, पैराग्राफ के स्टार्टिंग में। होम से मतलब पैराग्राफ जो भी है आपका, पैराग्राफ के स्टार्टिंग में जाने के लिए, स्टार्टिंग में जाने के लिए, जाने के लिए, समझ गए बातों को। और यहीं पे अगर आप ये कहते कि सर अगर हम ये प्रयोग कर ले कंट्रोल प्लस में अगर होम का प्रयोग करते हैं तब क्या हो जाएगा, तो पेज के स्टार्टिंग में क्या हो जाएगा, पेज के स्टार्टिंग में, पेज के स्टार्टिंग में। समझ गया बातों को? अब अगला एगो चीज और देख लीजिए, जैसे कि यहाँ इंड लिखा है तो इंड से हमारा क्या हो जाएगा, तो इंड से हम उस पैराग्राफ के इंड में चला जाएंगे। कहाँ चले जाएंगे, तो जो भी हमारा पैराग्राफ के इंड में चले जाएंगे, इंड में चले जाएंगे, ठीक है। और अगर हम कंट्रोल प्लस में अगर हम इंड का प्रयोग कर ले तो पूरे पेज के इंड में चले जाएंगे। क्या चले जाएंगे, अगर हम ये प्रयोग कर ले, क्या इसके साथ हम यहाँ पे नीचे लिख देते हैं कंट्रोल प्लस में अगर हम इंड का प्रयोग करते तो कहाँ चले जाएंगे, ये पैराग्राफ के इंड में जा रहा था, अब ये पूरे पेज के इंड में चल जाएगा। कहाँ पे चल जाएगा, आने की पेज के इंड में, इंड में चला जाएगा। समझ गए बातों को ना? तो ये सब देखते चलिएगा तो आपको पूरा बेनिफिट होगा। एक क्वेश्चन से आप आठ क्वेश्चन देख लिए यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे देखिए, हाँ पैराग्राफ का इंड से पैराग्राफ का इंड में चले जाएगा। इंड का कहने का क्या मतलब, लास्ट में। अरे इंड का मतलब लास्ट होता है ना बुड़बक, लास्ट में, ठीक है। और जब हम कंट्रोल के साथ यूज करेंगे तो पूरे पेज के एंड में चले जाएंगे। पैराग्राफ मतलब एगो हो गया, अब पेज मतलब जैसे कि कई सारे पैराग्राफ से हो सकता है मिलके भी बनाओ या कई बार एक ही हो जाता है। चलिए पहले ये पढ़िए, जीके के लिए बता देंगे बाद में। अगला देखिए, अगला क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से, पेन चेंज कर ले थोड़ा सा, देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या आपका हस्तलिखित या आपका मुद्रित आवरण को डिजिटल इमेज बनाने, बनाकर आपका मेमोरी में स्टोर करता है। कह रहा है कि which of the following is use to read hand written और आपका printed text to make a digital image that store in memory. मतलब कौन सा ऐसा चीज है, तब क्या करते हैं स्कैनर वाले के पास जाते कहते हैं भैया हमको इसको स्कैन करके और डिजिटल इमेज में दे दीजिए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका स्कैनर। और स्कैनर आपका क्या है, तो ये आपका इनपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, डिवाइस। समझ गया बातों को, क्या आपका इनपुट डिवाइस है। और इसी का काम क्या होता है, उसको पूरा के स्कैन करके डिजिटल में कन्वर्ट कर देता है ये, ठीक है। चलिए आगे देखिए, उसके बाद मेमोरी में स्टोर रहता है। प्रिंटर आपका क्या है, तो ये आपका आउटपुट जो है डिवाइस है, डिवाइस। समझ गए आपको, ठीक है। टच पैड आपका क्या होता है, देखिए टच पैड जिससे आप इनपुट दे रहे हैं तो भी क्या आपका इनपुट डिवाइस। चलिए अगला देखिए, अगला कह रहा है कि application on desktop can be open through shortcut. जैसे कि मान लीजिए कह रहा है कि एप्लीकेशन ऑन डेस्कटॉप, जो भी आपके डेस्कटॉप पे एप्लीकेशन है उसको ओपन करते हैं किस शॉर्टकट की से। देखिए तो ओपन जो हम करते हैं वो इसमें से जितना भी दिया वो सबसे हम कर सकते हैं। क्या क्या से कर सकते हैं, देखिए डबल क्लिकिंग ऑन इस शॉर्टकट, ठीक है, अगर हम डबल क्लिक करते हैं उस पर तभी भी ओपन हो जाएगा। अगला बात क्या है कि राइट क्लिक करेंगे उसके बाद चूज करेंगे ओपन फाइल ऑप्शन, तभी भी हो जाएगा। या फिर सिलेक्ट द आइकन एंड आपका यानी कि प्रेसिंग इंटर, तभी भी आपका हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, ओपन थ्रू शॉर्टकट। तो ये सबके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं, ठीक है, ऑप्शन डी, सब लोगों का डी आ रहा है। चलिए वेरी गुड, चलिए अगला देखिए। अगला कह रहा है आपका कि प्रीव्यू मोड में, यानी कि in preview mode you can view, मतलब आप प्रीव्यू मोड में क्या देखते हैं, जब प्रीव्यू मोड में जाते हैं तो किस चीज को देखते हैं, तो उसमें आप all the page in your document, आपके डॉक्यूमेंट में जितना भी पेज है उस सब को आप देख पाते हैं। कहाँ पे, प्रीव्यू मोड में। कहाँ पे, प्रीव्यू मोड में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला देखिए, खैर आपका window seven is an example of, आपके सिलेबस में विंडो सेवन भी दिया गया तो ये भी पढ़ना है। देखिए विंडो दिया गया एक्चुअली में, ठीक है, तो विंडो सेवन उसी में आपका आ जाता है। ये क्या आपका कह रहा है कि आने की विंडो सेवन निम्नलिखित का एक उदाहरण है, किसका, तो देखिए ये क्या आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, मतलब आप बोल सकते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है, इसको क्या बोल सकते हैं आप, सिस्टम सॉफ्टवेयर आप बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर। देखिए सॉफ्टवेयर आपका क्या होता है, तीन, एगो तो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, दूसरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और तीसरा आपका यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। थोड़ा सा यहाँ पे देख लीजिए, मैं बता देता हूँ। पहला आपका क्या है, सिस्टम सॉफ्ट आपका वेयर होता है, इसके बिना कंप्यूटर नहीं चल सकता है, मतलब इसके बिना बिना कंप्यूटर नहीं चल सकता है, नहीं चल सकता है। समझ गया बातों को। इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, तो जैसे कि आपका विंडो हो गया, और क्या हो जाएगा, तो लाइनेक्स हो जाएगा, यूनिक्स हो गया, यूबंटू हो गया, ये सब क्या आपका, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर है। दूसरा आपका क्या, तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। क्या है आपका, एप्लीकेशन आपका सॉफ्टवेयर है, ठीक है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की क्या होता है आपका, जैसे कि जो भी चीज आप अपने मोबाइल में यूज कर रहे हैं वो सब क्या है आपका, तो एप्लीकेशन ही क्या है आपका सॉफ्टवेयर। जैसे कि फेसबुक हो गया, व्हाट्सएप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, जो कुछ भी आप यूज करते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर के अलावा वो सब क्या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पे लिख लीजिए, इसके बिना कंप्यूटर चल सकता है, ये चलने में बाधा आपका नहीं है। यहाँ पे लिख लीजिए, जैसे कि आपका फेसबुक हो गया, ऐसे और भी बहुत सारा, जैसे कि पीडीएफ को देखने के लिए पीडीएफ व्यूअर का यूज करते हैं, और भी आप अपने मोबाइल पे देखिए खोल करके जितना भी आइकन बना हुआ होगा वो सब क्या है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तीसरा एक आपका क्या होता है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। क्या होता है आपका, यूटिलिटी यूटिलिटी आपका सॉफ्टवेयर। इसका काम क्या होता है कि जैसे कि आपके कंप्यूटर के दक्षता को बढ़ा देता है। इसका एग्जाम्पल की बात करें तो आपका एंटीवायरस, एंटीवायरस तो और भी होता है, जैसे कि एंटीवायरस हो गया तो क्या करता है, वायरस को नहीं आने देता, मतलब आपके सिस्टम को प्रोटेक्ट करता है या फिर दक्षता को बढ़ाता है। चलिए आगे देखिए, शॉर्टकट की अभी पढ़ाएंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, अभी सब कुछ हम पढ़ाना बाकी ही है। चलिए आगे देखिए, आगे इसका आंसर समझ गए क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। देखिए आगे क्या कह रहा है कि what is the keyboard shortcut for the आपका क्रिएटिंग चैट, क्रिएटिंग आपका चार्ट है, ठीक है, creating chart from the selected cell आपका रेंज इन एक्सेल। देखिए जैसे कि मान लीजिए आपका ये क्या है, तो एक एक्सेल है, थोड़ा सा बता देते हैं, आप ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ये अगर आप मानते हैं कि आपका अगर एक्सेल है, ठीक है, ये एक्सेल है, ठीक है, ये आपका क्या है, कॉलम है, ये आपका क्या है, इधर की तरफ क्या होता है, कॉलम, इधर की तरफ आपका क्या होता है, तो इधर आपका रो होता है, रो होता है। इसको हम किससे दिखाते हैं, तो इसको हम ए बी सी डी से दिखाते हैं, क्या आपका ए बी सी डी ई ऐसे आगे बढ़ते जाएंगे। तो ए से हम किसको दिखा रहे हैं, ये हमारा क्या है, ये अगर हम पूछेंगे ये हमारा क्या है, तो आप बोलिएगा ये हमारा कॉलम है। तो ए बी सी से हम किसको दिखा रहे हैं, कॉलम को। तो कॉलम को दिखा किससे रहे हैं, दिखा किससे रहे हैं, तो बोलिएगा लेटर से दिखा रहे हैं। किससे दिखा रहे हैं, लेटर से। लेटर से हम क्या कर रहे हैं, दिखा रहे हैं। लेटर आपका क्या है, ए बी सी, आगे की तरफ बढ़ते जाएंगे। लेकिन ये हमारा तो क्या हो गया, कॉलम, ये हमारा क्या होता है, रो होता है। तो अगर हम आपसे ये पूछे कि ये हमारा क्या है, ये क्या है, तो आप बोलिएगा रो है। और इसको किससे दिखाते हैं, नंबर से, जैसे कि वन हो गया, टू, थ्री और आपका फोर, ऐसे आगे की तरफ बढ़ते जाएगा। तो जब भी यहाँ पे देखिए रो की बात करेगा तो इसको हम किससे दिखाते हैं, नंबर से दिखाते हैं, नंबर से दिखाते हैं। समझ गए बातों को ना। तो इसको आपका अब मान लीजिए कि यहाँ पे जैसे कि आप ऐसे, जैसे कि यहाँ वन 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 ऐसे आप चीज़ों को ले लिए, ठीक है। अब जब इसको सिलेक्ट करिएगा ना और एफ अलेवन को प्रेस करिएगा तो यही चीज आपको चार्ट में दिखा देगा, ठीक है। एफ इलेवन का यूज करिएगा तो ये चीज़ें कैसे दिखा देगा आपको, चार्ट में दिखा देगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। अगर आपको एडिटिंग करना है, रीनेम करना है तो एफ टू का प्रयोग आप कर सकते हैं। अगला देखिए, अगला आपका क्या है यहाँ पे कि एक आपका गीगाबाइट लगभग होता है, तो कितना, देखिए एक तो आपका मेगा होता है, अगर मेगा होता तो सिक्स होता, लेकिन यहाँ गीगा लगा तो गीगा का मतलब क्या है, टेन टू दी पावर नाइन। थोड़ा सा यहाँ मेमोरी के बारे में आप समझ लीजिए। देखिए जैसे कि होता क्या है आपका कि अगर मेमोरी की बात करें तो बिट्स जो होता है ये सबसे छोटा होता है। मतलब अगर हम बात करते हैं बिट्स का, बिट्स का, ठीक है, तो देखिए एक आपका निब्बल।
निब्बल में निब्बल में आपका कितना होता है, फोर बिट्स होता है, समझ गए। और एक आपका बाइट की बात करें तो इसमें आपका कितना एट बिट्स होता है। और यहाँ पे दस सौ आपका चौबीस बाइट्स बराबर कितना होता है, एक आपका एमबी होता है। उसी तरह से दस सौ जब आपका चौबीस आपका एमबी होगा, क्या हो जाएगा, दस सौ चौबीस आपका एमबी, तो क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे केबी हो गया, ठीक है, ये दस सौ चौबीस ये केबी होगा, एक सेकंड, ये क्या होता है आपका यानी कि केबी होता है, कितना दस सौ चौबीस बाइट है आपका, एक केबी के बराबर हो जाएगा। और जब ये दस सौ चौबीस हो जाएगा, ये आपका दस सौ चौबीस हो जाएगा, कितना दस सौ आपका चौबीस केबी हो जाएगा, ठीक है, तब कितना एक आपका एमबी के बराबर हो जाएगा। और जब यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, दस सौ आपका चौबीस आपका एमबी हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे एमबी हो जाएगा, तो ये कितने, देखिए यहाँ पे केबी एमबी और उसके बाद आपका क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे केबी के बाद एमबी हुआ, एमबी के बाद क्या हो जाएगा आपका एक जीबी हो जाएगा। तो इस तरह से ये बढ़ते जाता है। मैं एक सीक्वेंस लिख रहा हूँ, देखिए जैसे सबसे पहले क्या होता है केबी, केबी के बाद आपका एमबी, एमबी के बाद जीबी, जीबी के बाद आपका टीबी होता है, टीबी के बाद क्या होता है आपका, तो पीबी होता है, ठीक है, पीबी के बाद आपका ईबी होता है, मतलब योटा बाइट। तो ये आपका सीक्वेंस चलता है बढ़ते क्रम में, आपका ये है बढ़ते क्रम में है, समझ गया बातों को। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, हाँ बुक आएगा, आप अभी टेंशन नहीं लीजिए, बुक आएगा, बुक आएगा, ठीक है। चलिए ये देखिए, तो इसका आंसर क्या होगा, ये अगर यहाँ मेगा के जगह गीगा लगा रहता तो छः हो जाता, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या लगा है, गीगा लगा, तो टेन टू दी पावर आपका नाइन हो जाएगा। ये सब आप याद रखिएगा, जैसे ही आगे बढ़ेंगे तो अगर इसमें दस सौ चौबीस से गुना करेंगे तो अगला वाला आएगा, इस क्या आएगा, इसमें अगर हम दस सौ चौबीस से गुना करेंगे तो अगला वाला हमारा आते जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला आपका समाप्त हो गया, पंद्रह ही क्वेश्चन रहता है कंप्यूटर का, ठीक है। और आप डेली जुड़िए, इससे आपको बहुत बेनिफिट होगा। पंद्रह क्वेश्चन इसको मत मानिए, ये क्वेश्चन आपका साठ हो जाता है, पचास हो जाता है, ठीक है। तो अगर हर दिन आप पचास क्वेश्चन सीख लेते हैं हर टेस्ट में, और दस गो भी टेस्ट मारते तो आपको पाँच सौ ओरिजिनल क्वेश्चन चला जाएगा, समझ गए बातों को। अगर आपको हमसे जुड़ना है, ठीक है, तो अगर ट्रेड और कंप्यूटर दोनों से जुड़ना है तो वो भी अवेलेबल है, किसी को अगर सिर्फ कंप्यूटर से जुड़ना है तो ये भी अवेलेबल है, लेकिन कंटेंट के लिए आपको टेंशन नहीं लेना है, एक एक चीज़ को बेस्ट कंटेंट के साथ आपको दिया जाएगा, बेस्ट कंसेप्ट के साथ दिया जाएगा, उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। आज के लिए फिर इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you.